Hello, good evening everyone, please एक बार कंफर्म कर दीजिए आप लोग को ऑडियो वीडियो जो है दोनों क्लियरली जा रही है या फिर नहीं। प्लीज कंफर्म, एक बार कंफर्म कर दीजिए आप लोग को ऑडियो वीडियो जो है वो क्लियरली जा रही है या नहीं जा रही है, क्योंकि हमेशा की तरह मुझे वापस से जो है वो विजिबल नहीं हो रहा है कि वीडियो जो है वो स्टार्ट हो चुकी है या फिर नहीं स्टार्ट हो चुकी है। Please confirm. अच्छा, thank you Pihu, at least तुमने बताया तो सही। तुम लोग एक बात बताओ, जब तुम लोगों से ये पूछा जाता है कि वीडियो या ऑडियो दोनों क्लियर है या फिर नहीं, तुम लोग अपनी चैट सेक्शन में क्या बिजी रहते हो, ऐसी क्या बातें करते हो, थोड़ा मुझे भी शेयर करो कभी कभार। चलो, तो तुम सभी का स्वागत है wifistudy पे और Unacademy. अब देखो भाई, यहाँ पे जैसे कि हमें हमेशा वादे के अनुसार हमें पता था आपको कि संडे को हम आने वाले हैं आप लोग सभी से मिलने के लिए। तो पहले ये बताओ कैसे हो सभी के सभी, और मैं हूँ Divya Tripathi, आपकी अपनी जीएस मेंटोर। तो स्टार्ट करते हैं सेशन को फिर बिना किसी देर के, चूंकि मेरी वीडियो मुझे अभी भी दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन फिर भी स्टार्ट कर देते हैं। चलिए, ये कुछ मेरे बारे में जैसा आपको पता ही है, आ, मैं प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हूँ कलकत्ता हाई कोर्ट में, एंड आप लोगों को साथ ही साथ पढ़ा भी रही हूँ। लेकिन हाँ, केसेस लेके अभी मत आ जाना क्योंकि अभी दुर्गा पूजा की छुट्टी चल रही है हाई कोर्ट में। जोक्स अपार्ट, आगे बढ़ते हैं फटाफट। सीरियस एफ कैट capf, आप इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म के ऊपर हैं। आप तैयारी कर रहे हैं ssc की, रेलवे की, आप मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं, आप आईआईटी की तैयारी कर रहे हो, आप defence exam की तैयारी कर रहे हो, आप हो यहाँ पे Unacademy के सबसे लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म के ऊपर, जहाँ पे देखो यार तुम्हें सारी की सारी चीज़ें जो है एक तो फ्री प्लेटफॉर्म पे प्रोवाइड कराई जाती हैं, और बाहर के कंपैरिजन में अगर आप देते हो ना, अगर आप जब ट्यूशन लेते हो, पढ़ते हो, आपको वहाँ ज़्यादा पैसे लगते हैं। सिमिलरली जैसे अगर यहाँ पे आप आ जाते हो ना, जैसे प्लस के प्लेटफॉर्म पे जो कि हमारा पेड प्लेटफॉर्म है, वहाँ पे आप पे करते हो, उसके बाद आप आते हो, वहाँ पे आपके syllabus जो है कंप्लीट कराया जाता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको अवेल कराई जाती हैं। जैसे यहाँ पे बस ऑप्शंस रहते हैं, यहाँ पे आपके सब्जेक्ट के लिए डिफरेंट एजुकेटर रहेंगे, आपके हर सब्जेक्ट के लिए एजुकेटर्स रहते हैं। आप चाहो तो जिन एजुकेटर की क्लास आपको अच्छी लगती है उसकी क्लास ले सकते हो। यहाँ पे मॉक टेस्ट कराए जाते हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल है। जो भी बच्चे यहाँ पे पढ़ाई करते हैं सही तरीके से, उनको मॉक टेस्ट की वैल्यू जो है बहुत सही से पता है कि मॉक टेस्ट कितना ज़्यादा ज़रूरी रहता है। डेली लाइफ क्लासेस होती हैं आपकी, जिसमें एजुकेटर आप चैट कर सकते हो, डिस्कशन में एंगेज हो सकते हो। आप वहाँ पे देख सकते हो, अपने फेवरेट एजुकेटर की क्लास लो, वहाँ पे डाउट पूछो, आपको जिससे भी समझ में आ रहा है, आपके पास ऑप्शन है वहाँ पे सेलेक्ट करने के लिए। कोर्सेज आपके एक लाइन में रहेंगे, अनलिमिटेड एक्सेस है, आराम से कहीं भी बैठो, आराम से अपने क्लास अटेंड करो, फोन पे, लैपटॉप पे, कितने भी बैठ के। रिकॉर्डेड क्लासेस अवेलेबल है। करना क्या आपको Unacademy एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करना है, इंस्टॉल करने के बाद अपने फोन नंबर, मेल आईडी से रजिस्टर करना है। उसके बाद अपना गोल जो होगा वो सेलेक्ट करोगे, करना क्या चाहते हो, किस एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो। उसके बाद आपके सामने सब्सक्रिप्शन का पेज खुल जाएगा। खैर ये है आपके डिफेंस वालों के लिए है सब्सक्रिप्शन।
ये अमाउंट जो आपको दिख रहा है पांच तरीके से डिवाइडेड है, लेकिन ये अमाउंट आपको पे नहीं करने की ज़रूरत है। आपको जो भी अमाउंट आप पे कर रहे हो आपको उसमें टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा जैसे आप दिव्या मैम का कोड इस्तेमाल करोगे। So this is my code Divya ma'am, do use this code. And अब बढ़ते हैं हम आगे की तरफ। आ रही हूँ बालकों, रुको, तुम लोग की चैट सेक्शन देखने दो। Good evening, good evening, good evening. <laughs> अच्छा, थंबनेल देख के पहले लगा कि अच्छा एडिटेड है, फिर अंदर आए तो पता चला अच्छा सेम हो गया, ऐसा कैसे हो गया। चलो कोई नहीं, अब स्टार्ट करते हैं सेशन को फिर फटाफट। चूंकि आज हमारा सवाल जो है आपकी प्रीवियस ईयर के पेपर से ही सारे के सारे सवाल जो हैं आप लोग के निकाले हुए हैं। ssc और डिफेंस आप दोनों के लिए है ये क्लासेस। चलिए आगे बढ़ जाइए। अब आज का हमारा पहला सवाल जो बन रहा है वो बन रहा है which among the following oxide causes the acid rain. इनमें से कौन सा ऑक्साइड जो है जिसकी वजह से एसिड रेन होता है? बताओ बताओ बताओ। Carbon monoxide, carbon nitrous oxide या फिर सल्फर डाइऑक्साइड। कई बार आप लोगों ने सुना होगा। एक बार दोबारा जरा कंफर्म हो जाओ और कंफर्म होके सोचो जरा। कोई ए कह रहा है, कोई बी कह रहा है। यस, इसका बी होगा, nitrous oxide and sulphur dioxide. अरे वो कितने हो तुम लोग, मतलब क्या हो गया तुम लोगों को? हाँ सब कुछ बढ़िया। तुम लोग जब न्यूज वगैरह पढ़ते हो तो न्यूज वगैरह पे ध्यान नहीं देते हो ना कभी भी। एटलीस्ट अगर न्यूज़पेपर अगर सही तरीके से पढ़ लोगे ना तो वहां भी तुम लोग को बहुत सारी चीजें हैं जो वहां पे क्लियर आउट हो जाएंगी तुम लोगों को। लेकिन क्या करें मैम, न्यूज़पेपर भी नहीं पढ़ते हम लोग ध्यान से, है कि नहीं? चलो I hope आप लोग को विजिबल होगी। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आगे। और सुनो, एकदम गलतियां नहीं होनी चाहिए, जहां भी गलत लगे आप लोग को कि अच्छा ठीक है, अच्छा रोज पबजी खेलते हैं तुम लोग ना, चमाट खाओगे एक दिन। आगे बढ़ो। Which among the following is the objective of the methyl tetrabutyl ethyl mixing with the petroleum? आपने ये बताना है कि इनमें से कौन सा जो है ये ऑब्जेक्टिव है इसका। रेज ऑक्टेन नंबर बढ़ाने के लिए मिलाया जाता है, एंटीऑक्सीडेंट स्टेबलाइजर है, लीड स्कैवेंजर या फिर फ्यूल डाई। देखो तुम्हारे पास, मैंने तुम लोग को जैसे हमेशा से कह रही हूँ, अब थ्योरी का टाइम आपका खत्म हो चुका है, अब थ्योरी का टाइम आपका चला गया है, अब आपको प्रैक्टिस सेशन लगाने की जरूरत है।
Hello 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 everyone, very good, to raise the octane number. अब अगर, अब अगर बोलोगे ना कि मैम थ्योरी थ्योरी थ्योरी, तो अब दिक्कत आ जाएगी तुम लोग को। मैं सच बता रही हूँ, एग्जाम जो है ना एकदम पास है, और थ्योरी तुम लोग की जो प्रैक्टिस सेशन ऑलरेडी प्लस के बैच पे भी आप लोग का लॉन्च होने वाला है बहुत ही जल्दी। चलिए आगे बढ़ते हैं। यार कभी तुम लोग ऐसे लगता कोई कॉम्पिटिशन लगा के पढ़ाई करनी चाहिए कि कौन पहले जवाब दे रहा है, इस तरीके से क्विज करा के पढ़ना चाहिए। ग्रुप स्टडी हमेशा अच्छी होती है, और तुम्हारे पास इससे अच्छा प्लेटफॉर्म का ऑप्शन कहाँ मिल सकता है तुम्हें, है ना। आगे बढ़ो। एक बात बताना, when tubelight breaks a cracking sound is produced. तुमने कभी देखा है जो ट्यूबलाइट होती है घरों में, जब वो टूटती है तो एक क्रैकिंग साउंड एक प्रोड्यूस होता है। तो वो जो प्रोडक्शन होता है साउंड का किस वजह से होता है? क्योंकि pressure inside the lamp is less than the atmospheric pressure, क्योंकि अंदर जो प्रेशर होता है वो कम होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के मुकाबले में, या फिर जो pressure inside the lamp is more, ज्यादा होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से, अंदर जो प्रेशर है वो ज्यादा होता है, या फिर lamp is filled with the reactive gases, अंदर भरा होता है लैंप के अंदर इसलिए वो साउंड निकलती है, या lamp is filled with the mercury vapour, that's why. Board पे आप लोग का बहुत जल्दी क्लासेस जो होंगी बोर्ड पे आप लोग की लगनी शुरू हो जाएंगी, don't worry. Yes it's a pressure inside the lamp. अरे भाई साहब, अंदर जो होती है ना आपकी मर्क्यूरी, यानी जबकि लैंप के अंदर जो होती है प्रेशर, वो बेसिकली कम होती है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के मुकाबले में। मतलब ऐसा नहीं, चलो ठीक है, बहुत सारे मैक्सिमम बच्चों का जो था बहुत जवाब जो एकदम सही था। बाय बात बताओ बेटा, तुम सी जवाब कैसे दे रहे थे बेटा, ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? A fluorescent lamp tubes are filled with the gases containing low pressure mercury vapor and the argon, xenon, neon and krypton. The pressure inside the lamp is 0.3% of the atmospheric pressure. आगे बढ़ो। Now, which among the following acid is abundant in grapes, banana and tamarind? Uh, यार इमली किसको किसको पसंद है वैसे, जरा बताना मुझे, कोई है? <laughs> अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है। अरे भाई खूबसूरती का राज जानने से पहले ना ये जान लो कि आखिर कौन सा एसिड जो है प्रचुर मात्रा में मौजूद होता है। ग्रेप्स बोले तो अंगूर, बनाना बोले तो केला, टैबलेट बोले तो क्या इमली। याद है तुम लोग को, मैंने ये पूछा है तुम लोगों से। अरे D tartaric acid, very good. Nitin, Simran, Shyam, Samar, Vedhan, Subhashish, Praveen, Piyush, knowledge point. यार तुम लोग बड़ा नाम बड़ा सही से रख लेते हो यार। चलो, Tartaric acid occurs naturally in many fruits such as the grapes, banana, tamarinds and citrus. It's salt potassium bitartrate commonly जिसको हम क्रीम ऑफ टार्टर कहते हैं, and develop naturally develop होता है जब वाइन मेकिंग जो होता है उसके में, and is commonly mixed with the sodium bicarbonate और फिर बेचा जाता है एज अ बेकिंग पाउडर के रूप में। याद होगा आपको, इसके बारे में हमने पहले भी डिस्कशन किया था एक बार। Good evening, good evening everyone. Now atoms can neither be created nor destroyed. ये प्रिंसिपल किसने दिया था? किसने कहा था कि परमाणु ना तो बनाया जा सकता है ना ही नष्ट किया जा सकता है? किसके द्वारा दिया गया था ये?
हमेशा से पढ़ते आ रहे हो Dalton, Dalton theory, Dalton theory हमेशा पढ़ते आ रहे हो। वेरी गुड वैष्णवी। यार लड़कियां पढ़ती है बहुत अच्छे से यार, सही बताओ यार तुम लोग। अच्छा ओके शुक्रिया। Very good, very very good Nitin, चलो बहुत अच्छा। डाल्टन ने प्रिंसिपल दे दिया था 1803 में, इसने एक थ्योरी दी थी उन्होंने, डाल्टन एटॉमिक थ्योरी जिसे हम कहते हैं कि एलिमेंट जो it consist of invisible small particles, all atom of the same element होते हैं, जितने भी एटम्स होते हैं ना सेम एलिमेंट के वो आइडेंटिकल होते हैं। Different elements have the different type of atom. Now atom neither can be created and not destroyed. Done. Compound element, that is compound are formed when atoms of different element join in simple ratio to form compound atoms. एक बात और, पीडीएफ जो है मैं आप लोग को प्रोवाइड कर दूंगी आज, फॉर श्योर मैं पक्के से प्रोवाइड कर दूंगी टेलीग्राम पे। एक बार पढ़ जरूर लेना, रिविजन के लिए तुम लोग के लिए काम आएगा। थोड़ा सा होता है ना कभी नजर ऐसे घुमाई लिए, कभी किताबों के ऊपर भी, पीडीएफ के ऊपर भी। नहीं बच्चा मन नहीं किया मॉडलिंग लाइन में जाने का, कोई तकलीफ नहीं, अभी मन कर रहा है पढ़ाने का, तो चलेगा, पढ़ लेंगे आप लोग, तो चलिए पढ़ लेते फिर। Potassium permanganate is used to purify water. अब पोटेशियम परमैंगनेट का इस्तेमाल होता है वाटर को शुद्ध करने में, पानी को शुद्ध करने में, प्यूरिफाई करने में। आपने ये बताना है कि which among the following properties of potassium permanganate helps in this work. बताइएगा, स्टेरिलाइजिंग, ऑक्सीडाइज करने में, रिड्यूस करने में या फिर लीचिंग। फटाफट जवाब। आ, नहीं नहीं करेंगे शादी। और कुछ? <laughs> अच्छा ऐसा प्यार, हाय रब्बा, बहुत बढ़िया बात है। आ, शाम कह रहे हैं डी अपनो यूट्यूब सी होगा मैम। नहीं बच्चा सी तो नहीं होगा। हाँ मिल जाएगी बच्चा, सिमरन मिल जाएगी। जिद्दी। Yes it's B, oxidising, oxidising. ये सवाल पहले भी एक बार पूछा था मैंने तुम लोगों से, याद करो। पोटेशियम परमैंगनेट जो point of entry treatment method, oxidise dissolve of iron, magnesium, hydrogen sulphide into solid particles that are filtered out of the water. इस हिसाब से control iron bacteria growth in well. पता होगा ऐसे जैसे जहां मैं रहती हूँ कोलकाता में, यहाँ भी पानी में क्या होता है ना, वो आयरन की मात्रा जो काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा है, वैसा वाला सिचुएशन है ना। आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पे, what is the common name of calcium sulphate hemihydrate. बच्चों सुनो, कमेंट्स मुझसे जितना हो सकता है मैं बीच बीच में बीच बीच में देख लेती हूँ कमेंट्स, जितना हो पाता है मैं उतना रिप्लाई दे देती हूँ आप लोग के कमेंट्स का, हमेशा देती हूँ। अब अगर मैं पूरे टाइम अभी यहाँ पर टीवी नहीं लगा रखा है कि तुम्हारे कमेंट्स वहाँ पे शो हो रहे हैं कि मैंने ऊपर ही ऊपर देख के मैंने जवाब दे देना है, जितना हो पाता है बस उतना मैं कर देती हूँ, ठीक है। चलिए अभी पढ़ने पर ध्यान दीजिए।
आपने बताना है कि कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट का कॉमन नाम क्या है? Bleaching powder, slaked lime, plaster of Paris या फिर डिटर्जेंट। बताइएगा। कॉमनली यूज होता है ये नाम, आप लोग हमेशा सुनते आते हैं। मुबस्सिर कह रहे हैं बी, सुखवीर कह रहे हैं D. Okay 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 okay, it's C, plaster of Paris. Very good. Vadhan, Pihu, Samar, Piya, अरे पिया पिया, दिव्या, यार मेरे नाम की भी लड़की है दिव्या। चलो hello hi. Plaster of Paris, calcium sulphide hemihydrate, पता है आपको। आगे बढ़ी फटाफट। Which among the following is quick silver? Quick silver के नाम से किसे जाना जाता है? एल्युमिनियम को, मर्क्यूरी को, लेड को या फिर जिंक को? Which one? बताओ बताओ बताओ। आ, पीयू कह रही है सी, आनंद कह रहे हैं डी, गार्से कह रहे हैं सी, दिव्या कह रही है C. Let's go Kolkata guys, oh my god. फिर आके ऐसे मुझे मत फोन करना कि मैम हम लोग कोलकाता आ गए ma'am. C C C chemical C C, अरे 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 B B B C C C, mercury, quick silver के नाम से जाना जाता है मर्क्यूरी को। तुम लोग कभी क्लास लिए हो कभी भी? जब भी मैं क्लास करा रही होती थी, ये मैंने स्पेशल क्लास में पढ़ाया था, कभी नहीं, मतलब बस मजे मजे में रह लेने हैं। मर्क्यूरी जो कि केमिकल एलिमेंट है, symbol Hg, atomic number 80, element जिसको हम क्विक सिल्वर के नाम से जानते हैं because of its mobility. Mercury one of the oldest और deadliest poison, a highly toxic metal mined with brilliant red ore. आगे बढ़िए। Which among the following was the first artificially produced element? आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा जो है पहला कृत्रिम रूप से उत्पादित द्रव्य है, बताइएगा, तत्व है बोले तो। तुमने मेरी वजह से प्लस लिया, अच्छा। <laughs> मैं क्या चाहते हैं बालकों? What do you want? Now, which among the following was the first artificial produced element? बताइए। Very good, Robin, Kartik, uh, Shakaf, नहीं बच्चा ए नहीं है, पीडीएफ, अच्छा ओके, शुक्रिया। सुखवीर, सबन, रॉबिन, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। एक बात बताओ, इसे तुम लोग एक मैरिज ब्यूरो साइट डिक्लेयर कर दे क्या हम लोग? हम्म, चलेगा? चलो पढ़ने पे ध्यान दो अभी फटाफट।
पढ़ाने का तुम लोग जो ना कोई सच में दिमाग गर्म कर देते हो। Consider the following, sodium, potassium. आपने ये बताना है कि which among the plays a vital role in restoring the body fluid, sodium या फिर पोटेशियम, दोनों में से कौन सा है, या फिर दोनों सही है। मैम परेशान हो गई है। <laughs> Yes it's C, both one and two. अरे नहीं यार, तुम लोग बहुत प्यारे से बच्चे हो, नन्हे मुन्ने से बच्चे हो ना, स्टूडेंट्स हो, तुम लोगों से कौन परेशान हो सकता है। हाँ बस कभी कभी कुछ ऐसी आईडी से आगे ऐसे ऐसे कमेंट्स आते हैं ना, तो मैं देखती नहीं हूँ, कुछ कुछ आईडीज के नाम भी इस तरीके के रख लेंगे ना, मतलब समझ में भी नहीं आएगा कि अच्छा यार मतलब कुछ तो हाथ पाँव होना चाहिए ना, वैसा टाइप का। आपने बताना है कि which of the following element are liquid at और नियर रूम टेम्परेचर। अगर रूम टेम्परेचर के आसपास अगर रखा जाए तो वो एलिमेंट जो होता है वो लिक्विड में हो जाता है। सीजियम, मर्क्यूरी, गैलियम या फिर फ्रांसियम, बताइए। मतलब कतई जहर लाग लग छे। Neeraj, are you trying to speak in Bengali और what? But for your kind information, I am not Bengali. या I do speak in Bengali. आगे बताओ। अरे भैया ये चारों का चारों, यस बहुत सारे बच्चों का जवाब बहुत सही था। और जो बच्चे, जो प्यारे प्यारे बच्चे, जो नन्हे मुन्ने हैं, ऑल इन वन है, और ये बहुत सारे लोग हैं, लेकिन चलो एटलीस्ट गलत लेकिन सही कम से कम दे तो रहे हैं, जवाब तो दे रहे हैं, कोशिश तो कर रहे हैं। कहते हैं ना कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, वही बात है। एटलीस्ट चुपचाप बैठे रहने से बेहतर है कि आप जवाब दें। आगे बढ़िए दूसरे सवाल पे। मतलब मेरी आंखें जो है ना वो ऐसे झुक गई हैं सीरियसली, तुम लोग को, तुम लोग के कमेंट्स ऐसे देखते देखते ना वो वाला सीन हो गया है। Now consider the following differences between hard water and soft water. बताओ अंतर क्या है भैया हार्ड वाटर में और सॉफ्ट वाटर वाटर में अंतर क्या है पानी में? ऑनेस्ट आंसर मैम नहीं आता। किसका आंसर नहीं आता? इसका आंसर नहीं आता। अरे क्या हार्ड वाटर के पास क्या हाई कैल्शियम होता है और मैग्नीशियम कंटेंट होता है, जबकि सॉफ्ट वाटर जो होता है वो हाई सोडियम कंटेंट में होता है। या फिर hard water not easily lather with the soap, जल्दी है भैया। आ, कितने लोग कभी वो कुएं वगैरह का पानी कभी किसी ने देखा होगा, या समुद्र का पानी जो होता है, जब आप क्या कहते हो ना, कहते हो ना कि कपड़े नहीं धुलते हैं, अगर जहाँ पे वो हार्ड वाटर होता है ना, कड़ा पानी होता है जहाँ पे, तो वहां पे कहते हैं ना कि कपड़े साफ नहीं होते ठीक तरीके से, कहते हो ना यार बाल नहीं साफ हो रहे सही तरीके से। सॉफ्ट वाटर में क्या कहते हो कि हाँ मतलब लैदर भी ग्रेड हो जाता है सोप के साथ। Yes it's C, both one and two. बात आई समझ में? ऐसे होता है ना कि ऐसे जवाब दिया जाता है कि जैसे अभी तुम लोग दे रहे हो, बिल्कुल सही।
बच्चा मुझे भी नहीं पता क्या हो रहा है, मैं भी तुम्हारी वाली पोजीशन पे हूँ ऐसे। चलो आ, ये वेबकैम की पोजीशन पता नहीं हमेशा अधिकतर क्यों होती रहती है। आगे बढ़ो। Infrared spectroscope deals with the light of what? Larger wavelength होता है, lower frequency and than visible light, और smaller wavelength होता है, higher frequency than visible light, या फिर larger wavelength और higher frequency होता है ultraviolet ray के comparison में, या फिर smaller wavelength होता है और frequency जो होता है वो कम होता है। बताइएगा। मैं ही बता देती हूँ, तुम लोग रहने दो, मैं समझ गई। बहुत बच्चे कोशिश कर रहे हैं, अविराज है, इसीलिए Simran, all in one, Jagat, Piya, Piya Piya, Divya, बहुत सारे लोग हैं जो कोशिश कर रहे हैं और बहुत सही जवाब भी दे रहे हैं। बाकी लोग आप लोग पढ़ लो यार, थोड़ा सा तो पढ़ लो, एग्जाम है पास में, क्या हो गया है। कंसिडर द फॉलोइंग कंपाउंड, बताइएगा इनमें से जब कंपाउंड के बारे में बता रही हूँ आपको, इनमें से कौन सा ऑर्गेनिक कंपाउंड है ये आपको बताना है। सोडियम बाइकार्बोनेट, फेरोसाइनाइड या कार्बन, विच वन? <laughs> अरे जवाब भी तो दोगे कम से कम। वेरी गुड, वेरी गुड। देखो अब अच्छा लग रहा है ना, कितने कितने प्यार से तुम लोग, कितने मतलब कितने प्यार से जवाब दे रहे हो, वो तो सोचो, अच्छा लगता है ऐसे। Organic compound not only have the carbon bonds but also contain the hydrocarbons और the carbon bonded to the hydrogen. चलिए आगे बढ़ते हैं। What is the internal restoring forces acting per unit of the cross section of the deformed body called? बताइएगा, स्ट्रेन, स्ट्रेस, प्रेशर या फिर surface tension, which one? Very good. ऐसे ना मन खुश हो जाता है, ऐसे जब तुम लोग इतने प्यार से जब जवाब देते हो ना तो सच्ची मन खुश हो जाता है, वो वाला कि अच्छा नहीं चलो ठीक है, बच्चे जो ना पढ़ रहे हैं। B B B B, yes it's B, stress. Stress जो कि internal restoring force है, acting per unit of the cross section of the deformed body. Stress is given by the force area. Now, what is the stress known as when there is a relative displacement अगर होता है various layer of solid में, बताइएगा।
Very good Piya, Anshu, Sonu, Vardhan, Anjali, Bholu Dikshit, मेला सी है। अच्छा तुम वो वाले हो ना, वो जो कहते हैं ना मेरी चाचा की शादी में जरूर से जरूर आना <laughs> जो सीन है वो वाला है ना। सक्सेसिव लेयर जब सॉलिड के मूव करता है ईच अदर में, then there is relative displacement होता है, that is various layer of solid. बात आई समझ में? आगे बढ़ो। Which of the following element has the highest first ionization enthalpy? Magnesium, strontium, beryllium या फिर बेरियम? Which one? जवाब संजय कह रहे हैं सी, वरदान कह रहे हैं, सुखबीर कह रहे हैं A. Yes it's C, beryllium. Very very good, क्या बात है यार, अच्छी प्रिपरेशन हो रखी है तुम लोगों की। चलो, what happens to the non metallic character when element of the P block जो होते हैं periodic table, non metallic character decrease कर जाते हैं down the group, non metallic character जो है इंक्रीज कर जाते हैं डाउन द ग्रुप, या फिर नो फिक्स पैटर्न, या फिर नन। विच वन बताइए। Uh... <laughs> Very, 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 very good. Very good. It's A. Non-metallic character decrease down the group. In fact, the heaviest metal जो होता है आपका each P block में is the most metallic in nature. सबको पता है, है ना? आगे बढ़ो। Which of the following is the correct about hadronized ice? It used in various rocket fuel में इस्तेमाल होता है, या फिर एक केमिकल फॉर्मूला है N two H two, या फिर it's in blue in colour liquid, all of the above. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है, या फिर ये सारा का सारा स्टेटमेंट जो मैंने अभी दिया है ये सारे के सारे सही है? वरदान कह रहे हैं ए। अरे इसका जवाब अंजलि कह रही है ए, अनुज कह रहे हैं ए। मेरी हालत देख रहे हो तुम लोग कैसी हो गई, तुम लोग के कमेंट्स, अधिकतर कमेंट्स से पढ़ते पढ़ते। अरे ना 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 Pihu, it's A, it is in the various rocket fuel. क्या हो गया? चलो आगे बढ़ो। ड्राई आइस क्या है? सॉलिफाइड फॉर्म है कार्बन डाइऑक्साइड का, या फिर फ्रोजन हेवी वाटर, जबकि तुम्हारा पता ही है तुम्हें। Isotope of hydrogen, popular name of benzyne. What is this dry ice? ये मत बोल देना मैम फ्रोजन हैवी वाटर मत बोल देना, पक्का बता रही हूँ। तुम लोग का तुक्का जो है ना हमेशा उधर ही जाके लैंड करता है, तुम लोग का तुक्का। <laughs> अरे आ, ओम प्रकाश द्विवेदी कह रहे ए, हरि बाबू कह रहे ए, ओके, अविराज कह रहे डी, सोनू हाँ हाँ बच्चा सही कह रहे हो, Sukhveer A, Vadan A A A A, very very good. Solidified form of carbon dioxide, वही तो है आपका dry ice. Obtain the solid in the form of dry ice by allowing the liquefied CO2 to expand rapidly. आप लोग का प्रैक्टिस बैच चल रहा है तो थोड़ा सा ध्यान लगाइए यहाँ पे। मैम कभी फ्लर्ट भी कीजिए, बच्चे बोर हो गए हैं। अरे वाह, क्या अच्छा सजेशन दिया है ना तुमने। क्या नाम है आपका? जुगराज सिंह, क्या बात है, बच्चे यहाँ पे जवाब दे रहे हैं, कंटिन्यूअसली बच्चे जवाब दे रहे हैं यहाँ पे। हाँ शुक्रिया। देखिए यहाँ पे consider the following statement, a tennis ball and a football can have equal kinetic energy if they have equal velocities, या फिर horse and dog if running with the same speed both have the same kinetic energy. क्या ये पॉसिबल है? पहला सिर्फ स्टेटमेंट करेक्ट है, दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट है, या फिर दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, या दोनों का दोनों जो है गलत है। हाँ दिव्या, मेरी तरफ से, तुम्हारा नाम भी दिव्या है ना, तो मैंने तुम्हें बोल दिया, जाओ तो कर दो। अरे भैया ऐसा नहीं होता है, tennis playing the football can have the equal kinetic energy, अगर सेम वेलोसिटी, अगर इक्वल वेलोसिटी हुआ तो नहीं हो सकता। हॉर्स एंड डॉग एक ही स्पीड से अगर दोनों रन कर रहे हैं तो क्या दोनों का सेम काइनेटिक एनर्जी होगा? नो। चलो, light and heavy body can have the equal kinetic energy if they have the different velocities. Light body जो कि अगर मूव कर रहा है हाई स्पीड से, और हैवी बॉडी जो कि मूव कर रहा है लो स्पीड से। हॉर्स और डॉग जो running with the same speed, the horse will possess a more kinetic energy because the mass of the horse is more than the mass of the dog, and that's simple. आगे बढ़िए। Which of the following are correct statement about the millimeter waves sometimes seen in news? बताइएगा, क्या highest radio frequency band, they have the higher wavelength than microwaves, और they have the notably used security appliances. अच्छा सुनो, क्लास को एक बार बाकी लोगों में आप लोग शेयर कर दीजिए ताकि बाकी बच्चों तक भी प्रैक्टिस सेशन जो है सारे बच्चों तक ये पहुंच पाए। एक बार आप एनालाइज कर पाएंगे खुद को कि आपकी प्रिपरेशन जो है वो कैसी जा रही है। मैम फर्स्ट क्लास बस संडे को। अरे कनिका, कनिका क्या हो गया, आज तुमने क्लास नहीं ली दिन भर? बताओ कौन है मैम, आप कहाँ से आती हैं? मैं, मैं आसमान से आ जाती हूँ कभी कभार। जवाब दीजिए please. It's C C C C, पहला और तीसरा, ये दोनों का दोनों जो है ये सही है, समझे। Millimetre waves correspond E H F band which runs through the range of frequency from 30 to 300 gigahertz, above which the electromagnetic radiation जो है वो कंसिडर किया जाता है कि कम है। Infrared lights also referred as the terahertz radiation. आगे बढ़ो। Which among the following appear giving different color mainly due to the phenomenon of interference? A soap bubble, rainbow, oil slick on the wet road. बताइएगा निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य रूप से हस्तक्षेप की घटना के कारण अलग-अलग रंग देता हुआ दिखाई देता है?
सोप के बबल्स जो आप देखते हो, कभी किया है कभी <laughs> ऐसा? Rainbow, oil slick on a wet road, which one? Divya कह रही है सी, विकास कह रहे सी, आनंद ओके, शशिकांत, संजय, समर। ये कैसा लगता है ना अगर खुद का नाम खुद ही अगर बुला लो, दिव्या बुला लो तो कितना प्यारा <laughs> लग जाता है ना। कभी कभी ऐसा लगता है यार अपना नाम खुद ही बुला रहे हैं। इट्स सी, सोप के bubbles and oil slick on wet road. चलिए, दो लेयर होते हैं, thin film such as oil slick on the wet road और सोप के बबल्स जो कि इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों में। When light falls on the soap bubbles, it reflected twice, दो बार, and once the outer side and again from the inner side. Now this causes an interference in which the crest of the wave almost matches with the trough and thus we see different colors. अगर आठवीं और नौवीं कक्षा में अगर सही ढंग से थोड़ा भी अगर पढ़ाई कर लिया होता ना, तो सच बता रही हूँ अभी बस रिविजन करने की जरूरत पड़ रही होती। और अगर तब भी नहीं पढ़ा तो अब भी पढ़ लीजिए, वक्त है अभी भी। Radioactive emission of which of the following particles would change mass number as well as the atomic number? Gamma particle, beta particles, alpha particle, which one? जवाब जवाब जवाब। अविराज कह रहे हैं C, very good. Your heart is broken, okay that's great. Dheeraj बच्चा सी सी सी। आगे बढ़ो। Emission of gamma particles does not change the atomic mass or the atomic number because it does not involve with the protons or neutrons. Now, the X-ray and the gamma rays are similar to each other in which of the following respect? क्योंकि दोनों के पास similar wavelength होता है, they have the almost similar penetrating capacity, that's why, or they are having the electromagnetic waves, or they travel with the speed of light because both are ionizing in nature. Uh, नहीं बच्चा, हम ट्यूशन नहीं पढ़ाते बच्चा। <laughs> बताइए बताइए बताइए, which one? C only. ना ना ना, कंचन भी कह रही है लाइव मत आए करो, नजर लग जाएगी। अरे तुम लोग हो ना, देखो wavelength of X-ray is the order of 1, whereas the wavelength of X-ray is the order of 10 is like only 3 and 4। अरे क्या हो गया तुमको? <laughs> मैम स्लो थोड़ा सा, अच्छा चलो मैं थोड़ा सा और मैं स्लो हो जाती हूँ क्योंकि तुम लोग के लिए प्रैक्टिस सेशन था तो मैं फटाफट सेशन को लगा रही थी तुम लोगों के लिए। चलो ठीक है, मैं तुम लोग को बेहतरीन टाइम देती हूँ। क्या होता है ना, कमेंट सेक्शन में बच्चे दे रहे हैं, बहुत सारे बच्चे जवाब दे रहे हैं, लेकिन उसी चक्कर में क्या हो जाता है बाकी बच्चों का थोड़ा देख ही रहे हो।
अरे अविराज दैट्स ग्रेट। देखो अविराज तुम लोग के लिए क्या हो गया, एग्जाम्पल हो गया। ये बच्चा जो है क्लास नाइन्थ में है और ये सारे सवाल मैंने कहा ना सारे स्कूल लेवल के सवाल है। तुम लोग के एग्जाम में जब भी तुम लोग कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए प्रिपेयर करते हो, आप लोग के मैथ्स की अगर बात कर ले, आप लोग की जीएस की बात कर ले, मैक्सिमम आपका जो होता है, देखो इसीलिए कहते हैं ना कि स्कूल लाइफ में सही तरीके से पढ़ाई करनी चाहिए। आपका टेंथ लेवल से ज़्यादा नहीं आता। आप जब यूपीएससी के लिए जब प्रिपेयर करते हो, आपका ट्वेल्थ लेवल का पढ़ते हो, एनसीईआरटी पढ़ते हो टेंथ से तक, और उसके बाद इलेवन ट्वेल्थ का पढ़ते हो। तो बेसिक थिंग वो है कि आपको ध्यान देने की बस ज़रूरत होती है और कुछ नहीं। The pulling sensation when we stand near the running train can be explained on the basis of what? किसके प्रिंसिपल पे या किसी के लॉ पे इस, आ, आप इसको समझा सकते हैं? आर्किमिडीज प्रिंसिपल पे, बर्नौलीज लॉ पे, एवोगाड्रो हाइपोथेसिस पे या न्यूटन के थर्ड लॉ ऑफ मोशन पे समझा सकते हैं आप? बताइएगा। जब चलती गाड़ी के पास खड़े होते हैं तो खींचने वाली संवेदना को किसके आधार पे आप समझा सकते हैं, है ना? हाँ सही कह रहे हो, सही कह रहे हो। रितेश ने जवाब दिया है बर्नौलीज लॉ, अंजलि कह रही है डी, गेमर कह रहे हैं very good Ritesh. It's just a feeling. अब लॉ के बारे में सुनना। Just a feeling when we're actually being pushed towards a moving train by the atmospheric surrounding us. कभी खड़े हुए हो? आ, ये जो लोग बनाते थे टिकटॉक बनाते थे, आ, उन लोगों को तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस होगा। जब रील्स वील्स बनाते थे तो मैं, मैंने देखा कि ऐसे वो दुख भरे गाने, आ, ट्रेन जा रही हो पास से और उसके पास खड़े हुए हों और फिर वो ट्रेन की आवाज़ और फिर एक गाना चल गया रील में। वैसे मैंने अभी हाल में मैं सीख रही हूँ <laughs> वैसे, और उसके बाद मतलब दुख भरा गाना जैसे कि हाय रब्बा पता नहीं जाने क्या हो गया, उसके बाद दुनिया में क्या चीज़ टूट पड़ा, कुछ वैसा वाला फीलिंग है ना। तो जब आप ट्रेन के पास जब खड़े होते हैं आपको जनरली अगर ऐसा लगता है अगर आसपास में कि आपको उस तरह खींच रहा है, मैम नजर, अरे यार तुम लोग जो हद हो, तुम लोग की नजर नहीं लगने वाली, मुझे पता है। The reason can be explained with the help of Bernoulli's law. When the train is stationary, the uh, pressure at the point in the surrounding area would be uniform and at the atmospheric pressure. When the train start and gain momentum, the increasing velocity of the train depletes the pressure at the point in the area at close proximity to the train. अब क्या होता है कि जो प्रेशर होता है इस पॉइंट पे वो लेस होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कंपैरिजन में। जो प्रेशर इसके आसपास क्रिएट हुआ होता है वो कम हुआ होता है। तो now this point and area further away from the train at the same atmospheric pressure as before. अरे यार चलो आगे बढ़ो, हो गया तुम लोग का पर्सनल। चलो consider the following type of image. ये क्या हो गया? हाँ इस पे देखो, real inverted highly dimension image, real inverted and enlarge image, या फिर वर्चुअल इरेक्टेड डायमेंशन इमेज। इसको हटा दो, आगे बढ़ो। आपने बताना है कि with the respect to the measurement of the acceleration g due to the gravity of the earth, different values of g are found at different depth, altitude, longitude या latitude. Which one? फटाफट फटाफट जल्दी जल्दी।
चलिए जवाब दीजिए। हाँ तुम्हारा ही तो आइडिया चुराया था मैंने। इट्स डेप्थ, एल्टीट्यूड, लॉन्गिट्यूड और एटीट्यूड, चारों का चारों है ना। चलो, क्योंकि अर्थ अपना स्फेरिकल बॉडी तो है नहीं भैया। Which of the following are correct statement about the cosmic ray, बताइएगा जल्दी जल्दी। क्या they are made of charge particles, that's why they are received on the earth mainly from the sun because of that, और they causes the ozone depletion, बताइए। क्योंकि ये तो भैया बिल्कुल ही गलत हो गया। They are made of charge particles, they are cause the ozone depletions. आगे बढ़िए। If the time taken in the echo in the 5 second, which among the following will be the approximate distance of the object from the source of sound? Assume कर लो कि नॉर्मल रूम टेम्परेचर जो है आपका 20 डिग्री सेल्सियस पे है। मेरा एसी जो है अभी वो 24 डिग्री पे चल रहा है वैसे। <laughs> 1715 मीटर्स, 1256 मीटर, 857 मीटर्स और 544, uh, 54 मीटर्स। आज, uh, मन कर रहा है जवाब देने का? हाँ, रितेश ने जवाब दिया है 1 एंड 2। ओके, अरे इसका, इसका जवाब दो अभी। इसका जवाब है 857 मीटर्स। कितने दिमाग कहाँ जा रहा है आज तुम लोगों का ना? Time taken by the sound wave is going in the coming back in the 5 second, that is 2.5 second to reach and 2.5 second to come back. जाहिर सी बात है। तो अब यहाँ पे क्या हो जाता है कि सो ऑब्जेक्ट जो कि प्लेस है 345 इंटू 2.5, तो कितना निकल गया आपका 857 मीटर्स। बात आई समझ में? ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। <laughs> मैंने थोड़ा सा तेज धक्का दे दिया अपनी ही टेबल को, मैंने थोड़ा सा तेज धक्का दे दिया तुम लोगों के चक्कर में। आगे बढ़ो। देखो यहाँ पे, What is the name of the nuclear capable hypersonic, hypersonic missile that was test fired from Odisha test range? आ जाओ अब चुपचाप इधर के current affairs पे, शांति से आ जाओ। अब बताओ, वीर शौर्य अग्नि 7 या तेजस, कौन सा बताना?
अरे यार तुम लोग तो मैम से दिव्या जी पे आ जाते हो। नहीं नहीं, तुम लोग के आंसर आ रहे हैं। अरे शौर्य, शौर्य क्या नाम था न्यूक्लियर केबल हाइपरसोनिक मिसाइल जो कि टेस्ट फायर किया गया था उड़ीसा टेस्ट रेंज से, कहां से किया जाता है? वहीं से तो किया जाता है हर बार। अभी तो न्यूज में था, कभी क्लासेस भी ले लिया करो current affairs की। सक्सेसफुल टेस्ट फायर किया था indigenously developed nuclear capable hypersonic missile Shaurya. आगे बढ़ो, देखो यहाँ पे in, in addition to India, US and Japan, which country, यहाँ पे स्पेलिंग गलत है, which country will participate in this year Malabar naval exercise? United Kingdom, UK के साथ, श्रीलंका के साथ, चाइना के साथ या फिर ऑस्ट्रेलिया के साथ, बताइएगा। YouTube best Ravi Kumar, branded, <laughs> Upasana, Neha, Manish, Kushal, Neha ma'am शांत शांत, बहुत तेज हो गए। <laughs> नहीं ये हम लोग एक्चुअली डिफेंस का था ना, तो उसको तो तेज होना ही था। क्या बात करते हैं, डिफेंस की बात और आवाज तेज ना हो, ऐसा हो सकता है? ऑस्ट्रेलिया, राइट। आगे बढ़ो। इंडिया ने अनाउंस किया है कि ऑस्ट्रेलिया जो है पार्टिसिपेट करेगी in the upcoming Malabar naval exercise जो था, वो जो होने वाला था उसी टाइम के बारे में। अब देखो, exercise expected to take place next month in the Bay of Bengal and the Arabian Sea हो गया। ये जो मालाबार एक्सरसाइज है, सबसे पहला सवाल आता है कि मैम ये मालाबार एक्सरसाइज मैम स्टार्ट कब हुआ था? तो बच्चा 1992 में हुआ था, इंडिया और यूएसए के नेवी के बीच में हुआ था, इंडियन इंडियन ओशन। उसके बाद जापान जो था इस मालाबार एक्सरसाइज का मेंबर बन गया था 2015 के टाइम पे। हाँ चलो अभी देखो, the model of the anti satellite missile that was seen in the news has been inaugurated in which city? आपने बताना है कि अभी आप न्यूज़ व्यूज़ में देख रहे होगे, आ, कुछ टाइम पहले आप देख रहे थे कि एंटी सैटेलाइट मिसाइल सिस्टम के बारे में, जो कि अखबारों में और न्यूज़ चैनल में काफ़ी बना हुआ था। आखिर इस मॉडल का उद्घाटन जो हुआ है ये किस शहर में हुआ है? कोलकाता में, न्यू दिल्ली में, चेन्नई में या फिर पानाजी में? कहाँ पे? बेटा आपका नाम है ही नहीं, क्या नाम ले आपका? आपका तो नाम ही नहीं है। <laughs> न्यू दिल्ली, यस। अरे तुम्हारा ये तुम किससे कैसे नाम लिखे हो? एनडी <laughs> चाइनीज में लिखे हो क्या नाम अपना है? चलो, यूनियन डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने रिसेंटली इनॉग्रेट किया था मॉडल को anti satellite missile system model, जो कि देखा जा रहा था symbol of the national technical advancement के तौर पे इनॉग्रेट किया गया था defence research and development organisation, बोले तो अपने डीआरडीओ में। न्यू दिल्ली में 2019 में कंडक्ट किया गया था एंटी सैटेलाइट मिसाइल टेस्ट, जिसको हमने मिशन शक्ति के नाम से हमने जाना था जिसे। आगे बढ़िएगा, नेवी डे जो कि सेलिब्रेट किया जाता है हर साल, कमेमोरेट ऑन विच ऑपरेशन? किस ऑपरेशन के उपलक्ष्य में नेवी डे को मनाया जाता है, नौसेना दिवस को मनाया जाता है? Operation black thunder, operation blue star, operation tornado या फिर ऑपरेशन ट्राइडेंट? बताइएगा।
राज कह रहे B. Okay, anyone else? Class को शेयर कीजिए, बाकी लोगों के साथ भी शेयर कर दीजिए क्लास को। अरे डी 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 डी, अब अब ये सब भी चीजें जो है मतलब तुम लोग को अभी फिर याद दिलानी पड़ेंगी, वो भी जब ऐसे टाइम पे जब एग्जाम जो है आपका पास आ चुका है उस टाइम पे। चलो, Commodore Operation Trident, it was offensive mission जो कि अंडरटेक किया था इंडियन नेवी के द्वारा ऑन पाकिस्तान पोर्ट कराची पे 1971 के टाइम पे, जब इंडो पाकिस्तान वॉर में था। ये वही 1971 का टाइम पीरियड है जिसकी थोड़े वक्त पहले चाइना ने हमारे ऊपर हमें परेशान कर रहा था, है ना, याद ही होगा आप लोगों को। Now Indian Navy has planted plan to celebrate 2021 as a Swarnim Vijay Varsh, जो कि 50 साल पूरे होने पे इसके मना रही है। चलिए आगे बढ़िए। Which organization developed the advanced towed artillery gun system? भेल, डीआरडीओ ने, ओएफबी या फिर इसरो ने, किसने डेवलप किया है? अरे ये बिल्कुल अपना है जिसने किया है, हर बार तो करते हैं कुछ नया नया, अभी कितनी सारी चीजों को डेवलप किया है टेक्निकल सिस्टम में हमारे नाम और ऊपर बढ़ाने के लिए। इंडिया को चाइना और हमने wifistudy. <laughs> Yes it's B, DRDO. आगे बढ़ो। Defense Research and Development Organization has developed the advanced oil uh, artillery gun system. पता ही है, आगे बढ़ जाओ। Which type of military vehicle at C454 which was recently commissioned in Surat? क्या था वो? Interceptor boat, sea drone, offshore patrol vessel या फिर hovercraft? What was that? अब सच्ची थोड़ा सा अब स्लो चलते, अब स्लो चलते हैं। हे भगवान <laughs> तुम लोग ना मुझे सच्ची ना मतलब ऐसे कहते हैं ना, भगवान कहते होंगे कि लड़की जो है ना ऐसे मतलब सुबह एक बार याद करती है मुझे, उसके बाद लड़की जो है ना थोड़ी सी भूल जाती है मुझे। फिर भगवान कहते हैं कि कोई बात नहीं, मैं तुमको ना wifistudy पे ना इतने प्यारे प्यारे मैं आ, बच्चों को मैं बोलूंगा और उसके बाद तुम मुझे पक्के से याद करोगे, तुम लोग याद दिला देते हो मुझे भगवान की। इंटरसेप्टर बोट, आगे बढ़िए। ओके, देखो यहाँ पे indigenously built interceptor boat C four five four आपका इंडियन कोस्ट गार्ड जो कि कमीशन किया जा रहा है हाजरा पोर्ट सूरत में, जो सूरत कहाँ पे पड़ता है भैया आपका इधर पे गुजरात साइड पे। और इस इंटरसेप्टर बोट जो बिल्ड किया गया है एल एन टी जेटी हाजरा, जो कि केपेबल है ऑपरेटिंग शैलो वाटर और very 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 high speed. Advance navigation है, कम्युनिकेशन के इक्विपमेंट्स हैं। आपके यहाँ क्या समझ रखे हो तुम लोग इंडिया को? हाँ, जो बाकी लोग धमकियां देते हैं ना, डरने का नहीं है। इंडिया हमेशा से होता है ना हर एक चीज़ के लिए प्रिपेयर है, हर एक चीज़ के लिए, चाहे वो इंटरनली बात आ रही हो चाहे वो एक्सटर्नल बात आ रही हो। अगर इंटरनल एग्रेशन की बात है या फिर एक्सटर्नल एग्रेशन की बात है, आर्म्ड रिबेलियन याद है ना, उसको इंटरनल डिस्टर्बेंस से उस टर्म को हटा दिया गया है। तो हम हमेशा इस चीज़ के लिए रेडी रहते हैं। मैं आपसे पढ़ना पड़ेगा। अरे अच्छा, क्यों क्या हो गया तुम लोगों को, ये बार बार बैक कैसे हो जा रहा है? देखो यहाँ पे Astra M K one missile M S and the BOSS system which was handed over the armed forces develop किया गया था किसके द्वारा? आपने बताना है कि एस्ट्रा एम के वन मिसाइल ये जो सिस्टम है ये सशस्त्र बल को सौंपे गए हैं, आखिर इसका विकास किसने किया था, किसके द्वारा विकसित किए गए थे? डीआरडीओ के द्वारा, ओएफबी, बीईएल या फिर एचएएल, which one? वापस आप लोगों के लिए सेम नाम आने वाला है, उसमें सोचना क्या है इतना ज्यादा। ये जहाँ पता नहीं ये वेबकैम जो है ना कभी ऊपर हो जाता है, कभी से साइड में हो जा रहा है, अचानक से पता नहीं से हो क्या रहा है बीच बीच में। यस इट्स डीआरडीओ। अरे यार अब इसको भी सोचने की जरूरत थोड़ी पड़ेगी। अरे क्या बात है, रोहित, नेहा, वदान, अमरीश, पीहू, रूपम, विक्रम, अच्छा ओके, शिवजीत, और तुम लोग मेरे चांद सितारे हो, सूरज हो मेरे लिए, चांद सितारे, चांद सितारे, और क्या होता है, सूरज होता है <laughs> वो सब कुछ हो तुम लोग मेरे लिए, समझे? चल आगे बढ़ो। Which arm of the Indian Army is to recruit women as a pilots for the first time from the next year? आपको ये बताना है कि हमारे इंडियन आर्मी के किस आर्म, कौन सी जो शाखा है वो अब से वुमेन को, औरतों को भी एज अ पायलट के तौर पे रखने वाली है, एज अ रिक्रूटमेंट जो है वो चालू होने वाला है अगले साल से। Corps of signal, armed corps या फिर आर्मी एविएशन कॉर्प्स या फिर corps of engineer, which one? बताओ बताओ बताओ। <laughs> नहीं नहीं, वेबकैम पागल नहीं होता है, बताओ जल्दी जल्दी।
Very very good, news पढ़ रहे हैं बच्चे अपने बहुत सही तरीके से, वेरी गुड। रीसेंट अनाउंसमेंट हुआ है इंडियन आर्मी के चीफ जनरल मनोज मुकुंद नरवणे ने कहा है कि अब वुमेन जो है, औरतों जो है, इनको इंड्यूस किया जाएगा as a pilot army aviation corps में अगले साल से। Prior to this women were being allotted only the ground duties. इससे पहले क्या होता था कि इस शाखा में औरतों की जो रिक्रूटमेंट होती थी वो ग्राउंड ड्यूटी के लिए होती थी। अब वुमेन पायलट जो है उनको भी रिक्रूट किया जाएगा इस साल से। अच्छा, एनडीए वाले आप लोग के लिए भी तो आया है ना खबर, याद है ना, लड़कियां भी अब पार्टिसिपेट करेंगी। LCA Tejas is manufactured by which organisation? LCA Tejas जिसका नाम आप लोग सुन रहे थे अखबारों में कुछ वक्त पहले, ये किस संगठन के द्वारा निर्माण की गई थी? बोइंग, डीआरडीओ, एचएएल या फिर एयरबस? Which one? ठीक है ठीक है ठीक है, बताओ बताओ बताओ। यस, हर्षल ने बताया है सी, मनीष ने बताया है एल, विष्णु, अमरीश नहीं बच्चा डीआरडीओ नहीं है, डीआरडीओ नहीं है। अब देखो यहाँ पे cabinet committee of the security chair by the prime minister Narendra Modi ने एक्सेलरेट किया था प्रपोजल प्रोक्योरमेंट ऑफ 83 एलसीए तेजस एयरक्राफ्ट, जिसका कॉस्ट पड़ रहा था अड़तालीस हजार, बोले तो 48,000 करोड़। ये सारे एयरक्राफ्ट जो है डिजाइन किए गए हैं और मैन्युफैक्चर किए जा रहे हैं किसके द्वारा? State run Hindustan aeronautical limited HAL के द्वारा। ये कॉन्ट्रैक्ट जो है किसके बीच में हुआ है? इंडियन एयरफोर्स के बीच में हुआ है और एचएएल, जो कि लाइकली साइन होने का था कब? आपके मार्च के टाइम पर, वो साइन हो चुका है। आगे बढ़िएगा। Which is the venue of the exercise Desert Knight 2021? Andaman and Nicobar Island, Goa, Jodhpur या फिर कोलकाता? कहाँ पे, कहाँ पे? अरे ये वही जगह है जहां पे एक राजा थे ना, हरमीत सिंह राजा थे, याद करो, जो कह रहे थे, जिनका मन तो बहुत था, जब हमारा देश जब आजाद हुआ था, जब पार्टीशन हमारे देश का हो चुका था, उसके बाद जब इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन लाया गया था पटेल साहब के द्वारा, तो ये वहीं के राजा थे जिनका मन तो बहुत था कि हमें इंडिया के साथ रहना है, लेकिन वो ना चाह के भी पाकिस्तान की तरह तरफ थोड़ी सी लुभान्वित तो हो रहे थे कि पाकिस्तान नया देश बन रहा है तो हमें वहां पे पोर्ट मिल जाएगा व्यापार करने के लिए, जिसमें इंपोर्ट और एक्सपोर्ट ड्यूटी जो है हमारे लिए माफ कर दी जाएगी। जिसको पटेल साहब ने बाद में मना बना के बोला कि भैया सुनो, तुम पोर्ट के लिए वहां पे जाना चाह रहे हो, चलो तुमको हम देते हैं और तुम ले लो, और तुम आराम से कटक का पोर्ट ले लो और तुमको वहां पे कोई ड्यूटी नहीं लगेगी, चुपचाप बस इंडिया का हिस्सा बने रहिए, वरना आज जो होते ये जोधपुर जो है ये भी आपका हिस्सा नहीं रहता, जोधपुर के राजा थे वो। आगे बढ़िए। Sea Guardian drones, which were seen in the news recently, were obtained from which country? हाल में ही खबरों में आपने देखा था गार्डियन ड्रोन के बारे में, ये किस देश से हमने प्राप्त किए थे? इजराइल से, यूनाइटेड स्टेट्स से, यूनाइटेड किंगडम से या फिर फ्रांस से? कहाँ से?
रिश गेमिंग मैं देख रही हूँ बच्चे, मैं सबके देख रही हूँ, टेंशन रखो। विक्रम, आप लोग की क्लासेस जो होती है ये अनअकैडमी डिफेंस स्क्वाड चैनल पे चलती हैं, आप लोग की classes Unacademy defence squad channel पे, तो आप लोग उसको आके ज्वाइन कर सकते हैं सेशन को। वहाँ पे आपके लिए करंट अफेयर का सेशन जो है वो बहुत जल्दी ही, यानी कि ट्यूसडे ट्यूसडे से लॉन्च हो रहा है आप लोग का, उसको आके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। ए अंश चुप, अब चमाट खाओगे, सच बता रही हूँ मैं, बताओ। हाँ यूनाइटेड स्टेट्स, अरे नाना इजराइल नहीं, अरे इजराइल नहीं, इजराइल नहीं, सब सब सबको लगना शुरू हो गया, सबको लगना शुरू हो गया। ना ना ना, यूनाइटेड स्टेट्स इंडियन नेवी ने एम की M Q nine B Sea Guardian drone लिया था अमेरिकन डिफेंस कंपनी से, लीज पे लिया था एक साल के लिए। अनमैन्ड एरियल व्हीकल था, मैन्युफैक्चर बाय यूएस फर्म। और आप लोग जिसके बारे में बात कर रहे हैं ना, इसराइल के बारे में, उससे हमने स्पाइक सेवन लिया था। Now has been obtained by the lease to enhance the surveillance over the Indian Ocean region. आगे बढ़िए। What is the name of the offshore patrol vessel launched by the Goa shipyard, जो कि कंस्ट्रक्ट किया गया था किसके लिए? इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए। आईसीजीएस साक्षी, आईसीजीएस गंगा, आईसीजीएस कावराती या फिर आईसीजीएस सक्षम, क्या नाम था उसका? ये सवाल हमने पहले भी किया था। अरे अनुष बड़े स्वीट निकले यार, तुमको एक बार डांटा तुम चुप हो गए, बड़े प्यारे हो। ऐसे बच्चे होने चाहिए, ऐसे स्वीट से स्टूडेंट्स होने चाहिए। सीखो तुम लोग, बाकी को डांटते रहते हो, नहीं सुनते हो। ना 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 विक्रम, गुस्सा नहीं हुई हूँ। <laughs> ये शुभम तो Pihu WhatsApp number, Pihu WhatsApp number, Pihu please provide. Harshit कह रहे हैं फोर्टी टू का डी, वेरी गुड। कौशिक कह रहे हैं डी, बिकू कह रहे हैं डी, पीहू कह रही है सी का, कपिल कह रहे हैं, अरे यार तुम कपिल तुम जोधपुर एग्जाम का क्यों दे रहे हो अभी तक? Anjali, Pratima, Anjana, very very good. इस आईसीजी सक्षम कुछ पहले भी आप लोग को जब मैं करंट अफेयर करा रही थी तो मैंने आपको इसके बारे में बोला था। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड जो कि लॉन्च किया फिफ्थ ऑफशोर पेट्रोल वेसल को, नेम था आईसीजीएस सक्षम इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए। लास्ट ऑफशोर पेट्रोल वेसल जो आया था लॉन्च किया गया था आपके शिपयार्ड फॉर आईसीजी के लिए। Now this vessel is fitted with this uh, 30 mm guns, quick response with the boat, which make it capable for handling emergencies का अगर टाइम आता है कोस्ट पे कहीं भी तो यहाँ पे आराम से इसको हैंडल किया जा सकता है। आगे बढ़िएगा। What type of missile is Prithvi two which was recently test fired? मैंने इस पर आप लोग एक पर्टिकुलरली एक सेशन भी मैंने आप लोग का रखा था जिसमें मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। Anti radar missile, anti aircraft missile, air to air missile, surface to surface missile, बताइएगा। हाँ हाँ पीहू बिल्कुल बिल्कुल दे दो, बिल्कुल, ये भी सोचने वाली बात है। <laughs> प्रतिमा नहीं नहीं बच्चा कुछ गलत नहीं हुआ। देखो आप लोग एटलीस्ट कोशिश कर रहे हो, आपके एकाध दो जवाब जो होंगे वो गलत हो ही सकते हैं। आप वहाँ पे बैठो, अपना एक लिखी देखो, कॉपी पेन लेके बैठो, देखो आपके कितने सारे सवाल जो हैं आपके यहाँ पे गलत हुए हैं, उसको उसको रिवाइज करते वापस से देखते हैं कहाँ पे कमी आ रही है, तो वापस से रिवाइज करेंगे। अरे सचिन क्या है, ले लिया नाम, चलो खुश हो जाओ अभी। <laughs> सरफेस टू सरफेस मिसाइल मैंने आप लोग का सेशन लिया था, उसमें मैंने आप लोग को बताया था सरफेस टू सरफेस मिसाइल क्या होता है, सबके बीच का डिफरेंस मैंने आपको बताया था। अब पृथ्वी टू जो है शॉर्ट रेंज का बैलिस्टिक मिसाइल है, जो कि सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, डेवलप किया गया था किसके द्वारा, अपने डीआरडीओ के द्वारा। सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया था अभी हाल में उसको, और टेस्ट फायर किया गया था वही अपना उड़ीसा में बालासोर में पृथ्वी टू, जो कि एयरफोर्स का वर्जन है मिसाइल का। 350 किलोमीटर की रेंज है, पेलोड है 500 केजीज का। आगे बढ़ जाइए। द कंट्री फर्स्ट, अरे ये क्या हो गया, जा ये अपने आप कैसे बढ़ गया, क्या हो रहा है ये यार, मैं कुछ नहीं कर रही हूँ, मेरे हाथ ऊपर है। हाय रब्बा, क्यों क्यों ऐसे क्यों ऐसे हो रहे हो, सारे आंसर पता चल जाएंगे तो फिर क्या बताऊंगी। अरे अरे मत हो यार, अरे ये हो क्या रहा है। Wait a second, wait a second, wait a second, wait a second. अब आवाज ही नहीं जा रही होगी, मैंने कितनी सारी बातें बोल दी, मेरी आवाज नहीं गई। तुम लोग कहते हो सियापे जो है ना सिर्फ तुम्हारी जिंदगानी में सियापे हैं, देख रहे हो सारे सवाल अपने आप अपने आप आगे बढ़ते जा रहे हैं, बिना स्लाइड शो पे डाले हुए आगे बढ़ते हुए जा रहे हैं। हाँ यार जादू आ गया लगता है क्लास में, अपने आप बढ़ते जा रहे थे। आवाज जा रही है तुम लोग को? चलो बढ़िया। यार क्यों बढ़ रहे थे तुम, सारे सवाल जो थे आ... <laughs> अब क्या ही बोलोगे मैम, अब क्या ही क्या ही करें मैम, हमने तो देख लिया कितने आगे बढ़ गए यार। इसको कहते हैं खराब किस्मत होना। कोई बात नहीं, मैंने जल्दी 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 पीछे कर लेना है ताकि तुम लोग को देखने को ना मिले। हाय रब्बा, बस बस चलो। अच्छा, अब तुम लोग ऐसे बोलना कि तुम लोगों ने सवाल जो है, सवालों के जवाब जो है तुम लोगों ने नहीं देखे हैं। अब मुझे पता तुम लोगों ने नहीं देखे, तो जल्दी तुम लोग को कैसा दिख जाएंगे, कैसे याद हो जाएंगे, नहीं होंगे। आगे बढ़ो। The country first advance hypersonic wind tunnel test facility inaugurate किया गया था किस शहर में? बेंगलुरु में, हैदराबाद में, कोचिन में या फिर नोएडा में? कहाँ पे? हैदराबाद। <laughs> या union defence minister Rajnath Singh ने इनाग्रेट किया था एडवांस हाइपरसोनिक विंड टनल, जो कि टेस्ट फायर किया गया था किसके द्वारा? Defence research and development organisation, doctor APJ Abdul Kalam missile complex in Hyderabad में। याद रखिएगा, इंडिया थर्ड कंट्री है to have such large SWT test facility system है जो कि डेवलप किया गया है कोलेबोरेशन में किसके द्वारा? इंडियन इंडस्ट्रीज में, जो कि will play a major role in futuristic aerospace और डिफेंस के सिस्टम में आगे काम आएगा। Ma'am are you from UP? क्या लग रहा है तुम लोग को? लग रहा है तो मान लो फिर, है कि नहीं? <laughs> आगे बढ़ो। The union cabinet has approved the export of which missile system of India? बताइएगा, आकाश, नाग, पृथ्वी या अमोघा, विच वन? अच्छा चलो, ओके ओके ओके। आपको बताना है कि यूनियन कैबिनेट ने अभी अभी अप्रूव किया है किस मिसाइल के एक्सपोर्ट को? आकाश के बारे में, नाग मिसाइल, पृथ्वी या फिर अमोघा, बताइए। प्रतिमा कह रही है answer A, very very good. Vardaan कह रहे हैं ए, अमरीश कह रहे हैं ए, मनीष कह रहे हैं आकाश, आ, आकाश शुक्रिया। नेहा, पीहू, श्रीतम, वेरी गुड। अरे क्या बात है विक्रम, सबका जवाब बिल्कुल सही, इट्स आकाश। ये मत बोलना तुम लोगों ने देख लिया था, इतनी जल्दी देख के याद नहीं हो सकता है। Union cabinet minister chair by prime minister Narendra Modi recently approve किया था सेल ऑफ आकाश में, जो कि आपका surface to surface air missile system है, टू फ्रेंडली फॉरेन कंट्रीज। चूंकि हम लोग डिप्लोमेटिक वे में हम लोग बहुत सारे सिनारियो को हमने सॉल्व किया है डिप्लोमेटिक तरीके से, तो हम लोग फ्रेंडली नेचर जो है हमारा बहुत है, है ना। Highly powered panel for the quicker approval to export of the military equipment also set up by the defence ministry, external affair minister and the national security adviser. आगे बढ़िएगा, इंडियन गवर्नमेंट जो है इससे पहले एक टारगेट हमने सेट किया था कि हम डिफेंस में जो एक्सपोर्ट करेंगे उसका वर्थ अपना यूएसडी फाइव बिलियन, हमने 2024 तक का टारगेट हम लेके चल रहे हैं अब तक। अभी ध्यान दीजिए, the star project which has been approved by the union cabinet is partially funded by which financial institution? Star project जो है, परियोजना जो है, इसे मंत्रिमंडल के द्वारा अनुमोदित किया गया है, अप्रूव कर दिया गया है यूनियन कैबिनेट के द्वारा। आपने ये बताना है कि किस फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के द्वारा भैया ये फाइनेंशियली फंडेड हो रहा है, आईएमएफ के द्वारा, वर्ल्ड बैंक के द्वारा, ईडीबी के द्वारा या फिर एआईबी के द्वारा।
अरे शुक्रिया विक्रम, बताइए। यस इट्स वर्ल्ड बैंक, है ना, वर्ल्ड बैंक के द्वारा यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया है stretching stretching and the learning result for state project, बोल तो स्टार्स, जो कि पार्शियली फंडेड है किसके द्वारा, वर्ल्ड बैंक के द्वारा। ये वही वर्ल्ड बैंक है जो आपका इंडस रिवर का जब संधि हुआ था, किसके साथ हुआ था याद है? अभी जो मामला काफ़ी ज़्यादा चर्चे में था और हमने पढ़ाया भी था आपको कि अभी इंडस रिवर का मामला कितना ज़्यादा चर्चे में चल रहा था उस टाइम पे, कि पाकिस्तान कह रहा था कि भैया अब इंडिया जो है हमारे पानी का इस्तेमाल करने वाला है, तो पाकिस्तान दौड़ के कहाँ चला गया था, वर्ल्ड बैंक के पास गया था। क्योंकि उस वक्त जो हमारे पास जो संधि हुई थी हमने किसके साथ की थी, वर्ल्ड बैंक के साथ वो संधि करी थी। मतलब वर्ल्ड बैंक बीच में मध्यस्थ था, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में संधि हो रही थी, वर्ल्ड बैंक ने इंटरमीडिएट किया था बीच में, सदस्यता ली थी बीच में। अब सीधे दौड़ते हुए कहाँ गए, पाकिस्तान के पास गए। तो भैया वर्ल्ड बैंक वालों ने बोला कि इंडिया जो है वो पढ़ लिख के कर रहा है सब कुछ, पढ़ो। इंडिया ने कहा था कि वो पानी रोक के इस्तेमाल नहीं करेगा, लेकिन कहीं भी ट्रीटी में ये नहीं लिखा था कि इंडिया इंडस रिवर का रनिंग वाटर का इस्तेमाल नहीं कर सकता है। तो बस हमने क्या किया, हमने फटाफट बांध वांध बना दिए, बांध वांध बना के इलेक्ट्रिसिटी हमने प्रोड्यूस करना शुरू कर दिया। हम पानी थोड़ी रोक रहे थे, हम तो भैया रनिंग वाटर का इस्तेमाल कर रहे थे, है ना। आगे बढ़िए। Which state has launched Aadhaar enrollment drive for student of the state? किस राज्य ने अपने राज्य के छात्रों के लिए आधार का एनरोलमेंट कराना सबके लिए शुरू किया कि भैया आपकी आधार आपकी पहचान है ना, तो सबका आधार एनरोलमेंट कराना शुरू किया कि हर एक किसी का आधार हो। तमिलनाडु, बिहार, मेघालय, असम, मानो या ना मानो ये आधार का सिस्टम आके बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ है। स्पेशली बहुत सारे लोग इसके साथ एग्री करेंगे। आपको पहले याद होगा, पहले एक छोटा सा इंसिडेंट ले लूँगा, सिम कार्ड फ़ोन का काफ़ी आसानी से अवेलेबल हो जाता था। फेक सिम कार्ड इसी तरीके से बहुत इस्तेमाल होते थे। क्राइम भी देखो कितना कम हो चुका है। पहले किडनैपिंग बोल लो या जो कुछ भी चलता रहता था, कितना ज़्यादा होता था। आपका सिम कार्ड जो है कितना फेक फेक आईडी पे लोग लेते रहते थे, तब आपको ढूंढना पड़ता था किसके नाम पे है सिम कार्ड, पता नहीं चलता था। अभी यहाँ पे भैया सबका आधार नंबर जो है सबका आधार से अटैच होगा और आधार जो है आपके पैन कार्ड से अटैच रहेगा। अब एक छोटी सी चीज़ है, आपका थंब इंप्रेशन और पूरा घर का पता वता सब कुछ एक बार में आ गया। इस आसाम, यहाँ के मुख्यमंत्री जी अभी बहुत ज़्यादा चर्चे में भी रह रहे हैं, बहुत सारे काम जो है ये कर रहे हैं, याद होगा आपको। एजुकेशन डिपार्टमेंट जो है आसाम का, उसने लॉन्च किया है Aadhaar enrolment drive. That aim है कि कवर करना है टोटल सत्तर लाख स्टूडेंट को हमने अभी कवर कर लेना और सबका क्या बना देना भैया, आधार कार्ड बना देना है सबका। अच्छा, जब भी आसाम के बारे में याद आता है तो आप लोग को एनआरसी याद आ जाता होगा, तो जब एनआरसी याद आता है तो याद रखिएगा आसाम एकॉर्ड को भी याद कर लीजिएगा।
जब यहाँ पे अचानक से एक मंत्री की मौत के बाद जैसे इलेक्शन कंडक्ट कराए गए तो देखा जाता है कि बीच में उनकी टर्म के दौरान उनकी डेथ हो गई थी। जैसे ही कैलकुलेट किया गया तो पता चलता है कि जहाँ तेरी अचानक से आबादी जो है पाँच साल के अंदर ही, पाँच साल भी कंप्लीट नहीं हो और अंदर ही पता नहीं आबादी कहाँ से डबल हो गई। तो फिल्म क्यों नहीं ट्राई करती बाबा, ये क्या कौन सा भाषा है? हाँ जी श्रीतम, वेरी गुड। आगे बढ़ो। Scheme for integrated cold chain and the value addition is implemented by which ministry? किसके द्वारा ये भैया इंप्लीमेंट करी गई है? एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के द्वारा, फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा, फूड प्रोसेसिंग मिनिस्ट्री के द्वारा या फिर फिशरीज मिनिस्ट्री के द्वारा? बताओ क्या हो गया? अरे ये क्या चल रहा है? अरे विक्रम क्या बात है, सो स्वीट ऑफ यू। <laughs> फटाफट। हम्म, food processing ministry, very good. Deepak, Harshal, Neha, Nitin, Sanjay, Vikram, Pratima, Vedhan, Pihu, Samar, Shubham, very good. चलिए देखिए यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग और इंडस्ट्री जो है अप्रूव किया है 21 project under the scheme of the integrated cold chain and the value addition. ये फैसला जो लिया गया है ये किसके द्वारा लिया गया है? इंटर मिनिस्टर अप्रूवल कमेटी के द्वारा लिया गया है, जिसको कौन चेयर कर रहे हैं? नरेंद्र सिंह तोमर चेयर कर रहे हैं। अप्रूवल जो है एक्सपेक्ट किया गया कि भैया अगर ये अप्रूव हम कर देते हैं इस प्रोजेक्ट को तो ये कहा गया कि इन्वेस्टमेंट जो है 443 करोड़ का फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में जाएगा और जो कि ग्रांट किया गया 189 करोड़ का, कि वो अट्रैक्ट करेगा इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा। नाउ यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, जिसका वर्थ वैल्यू है 1.46 लाख करोड़। कितने सेक्टर के लिए? पांच सेक्टर के लिए, 10, 15 या फिर 20? <laughs> ये विक्रम है, सब सुनो मैम ने स्वीट बोला है। अरे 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 मैम से सीधे दिव्या, ये क्या हुआ? हे Divya from where you, ये क्या हुआ तरीका? इंग्लिश बोलने से फिर बहुत अच्छा फील हो जाता है, बताना मुझे। Yes it's B.
Very very good, very good. Union cabinet ने अभी भी अप्रूव किया प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम को, जिसका वर्थ है 1.46 लाख करोड़ और 10 की सेक्टर है। Move expected to boost India का ऐसा माना जा रहा है कि इसके होने से इंडिया का मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है और एक्सपोर्ट का वो बढ़ेगा, बूस्ट अप होगा। 10 सेक्टर जो कि इंक्लूड कर रहे हैं, कौन कौन से sector? White good manufacturing, pharmaceutical, specialised steel, automobiles, telecom, textile, food products और solar photovoltaic and cell battery. ये 10 सेक्टर जो है यहाँ पे ये मौजूदा हो रहा है कि भैया सेक्टर जो है बूस्ट होंगे, उसके साथ ही जितने भी इन्वेस्टमेंट जो है वो भी इसकी तरफ क्या होंगे, अट्रैक्ट होंगे। आगे बढ़िएगा। <laughs> वधान नो। चलिए सुरेंद्र आप जवाब दीजिएगा, आप लोग का नाम लिया जाएगा। आगे देखो, which union ministry implement the PMFME scheme which was seen in the news recently? बताइएगा किस यूनियन मिनिस्ट्री ने इंप्लीमेंट किया पीएमएफएमई स्कीम को, इंट्रोड्यूस किया है, जो कि हाल में ही आपके न्यूज में और चैनल में काफी ज्यादा बना था। मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के द्वारा, ministry of food processing industry के द्वारा, या फिर ministry of consumer affair food and distribution, या फिर मिनिस्ट्री ऑफ हेवी इंडस्ट्रीज, किसके द्वारा? आ, बच्चे पीडीएफ आप लोग को मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल पे अवेल करा दिया जाएगा, आप लोग वहां से ले सकते हैं पीडीएफ, ठीक है। अनअकैडमी डिफेंस स्क्वाड के टेलीग्राम चैनल पे आप लोग को अवेल करा दिया जाएगा। बताइएगा। Very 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 good, very good. Ministry of food processing industry ने इसको किया है। आगे बढ़िए, विच इंडियन स्टेट या यूटी ने अभी लॉन्च किया है अभयम ऐप को? ये ऐप जो है बेसिकली इंट्रोड्यूस कराया गया है वुमेन पैसेंजर की सेफ्टी के लिए, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको ये बताना है कि ये किस राज्य ने इसको लॉन्च किया या किस यूनियन टेरिटरी ने इसको लॉन्च किया गया, तमिलनाडु ने, आंध्र प्रदेश ने, केरला में या फिर कर्नाटका में। देखो एक हेल्पलाइन नंबर की रिक्वायर सभी को थी ऑलमोस्ट, और हेल्पलाइन नंबर के अलावा ऐप जिसमें आपके लिए सारी चीज़ें जो है वो अवेल हैं कि आप जब भी ऐसा कोई टाइम लगे आपको कि भैया खतरा है, यू नीड हेल्प, तो वहाँ पे आपकी सेफ्टी के लिए आपको मदद मिल सके। मैं आपको पिकाचू बोल रहा है, कौन बोल रहा है मुझे पिकाचू? <laughs> ये रश गेमिंग कंप्लेन कर रहा है कि मैम आपको पिकाचू बोल रहा है, वो नहीं आता ऐसा, मैम आपको पिकाचू बोल रहा है। मैंने बोला कौन बोल रहा है, लाओ उसको पकड़ के। टी एन पुनीत कह रहे तमिलनाडु 51, हर्षित हर्षिल कह रहे 51 बी, अमरीश कह रहे तमिलनाडु। ए हप ध्रुव नहीं, नहीं है मेरी इंस्टा आईडी, नहीं है मेरी। खुश, चलो बताओगे हमेशा तमिलनाडु क्यों लगता है तुम लोग को? हाँ कौशिक का जवाब आया है सी। अच्छा तुम्हें अभी लग रहा है केरला।
हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करने से मैं उठाऊंगी? नहीं बेटा, मन नहीं। हर्षल ने कहा है B, Andhra Pradesh. Very very good. Donald Trump official, एकदम देखियो आईडी का नाम रखा है डोनाल्ड ट्रंप ऑफिशियल, इसने भी जवाब दिया बिल्कुल सही, आंध्र प्रदेश। डोनाल्ड ट्रंप ना पकड़ के मारेंगे तुमको, डोनाल्ड ट्रंप की बातचीत हो रही है एलियन के साथ, नालायको है। Chief minister of Andhra Pradesh Y S Jagan Mohan Reddy ने रिसेंटली लॉन्च किया अभयम मोबाइल फोन एप्लीकेशन। ये एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है इस एम के साथ कि औरतों की मदद होगी, औरतें बच्चे जो हैं अगर उनको लगता है कि किसी भी टाइम पे इमरजेंसी है तो अलार्म रेज कर सकते हैं। चाहे आप टैक्सी में ट्रैवल कर रहे हो, आप ऑटो रिक्शा में हो, आप कहीं भी बाहर हो, आपको ऐसा फील होता है कि भैया इमरजेंसी का टाइम है, आपको खतरा महसूस होता है, आप यहाँ पे आराम से वहाँ पे अलार्म को रेज कर सकते हो। As a pilot project, as many thousand auto rickshaws fitted with the Internet of Thing enabled GPS device will be launched. I guess इस चीज़ की ज़रूरत हमारे इंडिया में बहुत सारे राज्यों को इसकी ज़रूरत है, इट्स नीडेड थिंग। अच्छा वरदान नहीं दिखा था बच्चा, एक्चुअली मुझे जितना दिख पा रहा ना मैं उतना ज़्यादा मैं नाम ले रही हूँ, कोई बात नहीं। अरे आपको पता ना आपने सही जवाब दिया, बस हो गई बात खत्म। Which Indian state has announced 10,000 crore worth develop project to be completed in 100 days? बताइएगा, तमिलनाडु ने, केरला ने, आंध्र प्रदेश ने या फिर कर्नाटका ने, किसने? फटाफट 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 जवाब दीजिए इसका। ये क्या हो गया, ये वीडियो क्यों नहीं आ रही अब? सारे सी पे इधर ही आते हैं क्या? मेरी क्लास में क्यों आ जाते हैं सारे सी पे? प्लीज एक बार कंफर्म। अच्छा, very very good very good. हाँ, केरला स्टेट गवर्नमेंट अनाउंस किया टेन थाउजेंड करोड़ का वर्ल्ड डेवलप प्रोजेक्ट जो कि कंप्लीट हो जाएगा और लॉन्च किया जाएगा बाकी बचे हुए आगे सौ दिन में। चीफ मिनिस्टर अनाउंस किया है कि नाइन न्यू इंडस्ट्रियल यूनिट जो है including defence park in the pocket would be inaugurated. आगे बढ़िएगा। The cabinet committee on the economic affair has approved a scheme for the industrial development of which state? Jammu Kashmir. आर्थिक मामलों की जो मंत्रिमंडल समिति है उसने अप्रूव किया है कि इंडस्ट्री का डेवलपमेंट जो होगा अब होना शुरू होना चाहिए, किस स्टेट में या फिर यूनियन टेरिटरी में? जम्मू कश्मीर, बिहार, उत्तर प्रदेश या गुजरात? बताइए।
अरे कोई बात नहीं पता, मैं समझ रही हूँ, सीधे से दिव्या बोल गया। <laughs> कोई बात नहीं। मैम मैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में साइंस आई थी, ट्वेल्थ में कोई क्लास, क्या बोल रहा हो बच्चा? यस अंकुश, तुमको कहाँ से मिल गया मेरा इंस्टा आईडी, जरा बताना तो। तुम लोग कहाँ से ढूंढ लेते हो तुरंत तुरंत में? जम्मू कश्मीर, चूंकि भैया जम्मू कश्मीर में अब हमारी जम्मू कश्मीर में शांति है और बहुत अच्छी तरीके से सब कुछ जो है बहुत अच्छी तरीके से चल रहा है। हमारा झंडा भी वहां पे शान के साथ ऊंचा खड़ा है। चलिए आगे बढ़िए। अच्छा, अरे बिहार में इस बार यूपीएससी का रिजल्ट देखा तुमने? सबने देखा होगा। इस बार फर्स्ट नंबर पे आने वाले बिहार से, पांचवें नंबर पे आने वाले बिहार से, छठे सातवें और बहुत सारे बच्चे जो है इस बार बिहार से निकले हैं। Now, Cabinet Committee on the Economic Affair has approved the scheme for the industrial development of Jammu and Kashmir. कहा यह जा रहा है कि Department of for Promotion and Industry and Internal Trade जो है प्रपोज किया है सेंट्रल सेक्टर स्कीम के लिए। इसने अप्रूव किया गया है टोटल आउटले पैसा जो है अट्ठाईस हजार चार सौ करोड़ का, बाकी बाकी बचे हुए अभी सत्रह साल के लिए, मतलब two thousand thirty seven, thirty seventeen तक। आगे बढ़िए, चलिए आगे बढ़िए। Which state has launched the door delivery program for supply of ration to general public? बताइएगा किस स्टेट ने लॉन्च किया है डोर डिलीवरी प्रोग्राम कि भैया जो राशन है ना पब्लिक के घर में अब दरवाजे तक पहुंचेगा, जैसे ग्रोफर्स और बिग बास्केट वाले करते थे ना उनकी तरह। तमिलनाडु, केरला, आंध्र प्रदेश या फिर कर्नाटका? <laughs> इट्स आंध्र प्रदेश। विक्रम ने कहा है सी। हाँ जी, रंजीत ने बच्चा ए नहीं, it's Andhra Pradesh, government of Andhra Pradesh, जो कि आपके हेडेड द्वारा, किसके द्वारा, वाई एस जगन मोहन रेड्डी ने लॉन्च किया है। बहुत सारे काम जो है, बहुत सारे राज्य भी फिलहाल बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं अपनी जनता की तरफ, सारे लोग जो है ध्यान दे रहे हैं। यहाँ पे कहा जा रहा है कि भैया डोर डिलीवरी प्रोग्राम जो है राशन वगैरह के लिए वो किया जाएगा। Mobile dispensing unit vehicle will supply ration, rice and other essential commodity जो है अब घर तक, घर के दरवाजे तक पहुंचेगा। यहाँ पे लेकिन राशन जितने भी है, ये इसका एम ये है कि एलिमिनेट कर देना adulteration of food commodities and also prevent formation of long queue at the fair price shop. आपकी जितनी भी राशन के दुकान है, राशन की दुकानों पर आपने देखा होगा बहुत लंबी लंबी लाइन लगी रहती है राशन की दुकान पर, तो कहीं ना कहीं उसको अवॉइड करने के लिए कि भैया आप घर में बैठिए। अच्छा, one nation one ration card का आपने वैल्यू जो सुनाई होगा। अब आप कहीं से भी रह के आपके पास राशन कार्ड है, आप कहीं से भी, मान लीजिए आपका राशन कार्ड जो है वो एमपी का बना हुआ है और आप यूपी में रह रहे हो, तो आप यूपी में जहां भी रह रहे हो आप वहां से, ऑलरेडी मैंने इसके ऊपर एक सेशन रखा था कि आप वहां पे यूपी में भी, पहले आपको क्या होता था कि पहले आपको अपने घर जाना पड़ता था राशन लेने के लिए। आप अगर यूपी में रह रहे हो, आपका घर एमपी में है, तो आपको मध्य प्रदेश जाना पड़ता, तब जाके आपको वहां के दुकान से आपको राशन मिल पाता। अब ऐसा नहीं है, अब आप जहां भी रह रहे वहां से आराम से जाइए, अब वहां से आप राशन जाके उठा सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि अभी यूपी से उठा लिए फिर अगले दिन चले गए एमपी चले गए फिर वहां से भी जाके उठा लिए, नहीं भैया, सब कुछ रजिस्टर होगा, चिंता ना करो। पता है कुछ कुछ यूनिवर्सिटी से मैंने देखा है लोग ना तीन चार बार एक ही अलग अलग मोबाइल नंबर से फॉर्म भरते हैं। जब मास्टर्स वगैरह के जब डिग्री आप परस्यू करने जाते हो किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज वगैरह में आप देखोगे लोग जब फॉर्म भर रहे हैं ना आजकल ऑनलाइन, तो बहुत सारे अलग अलग नामों से भर रहे हैं, ऑनलाइन का गलत फायदा उठा रहे हैं। यहाँ ऐसा नहीं होगा, सारे रिकॉर्ड जो है ना सरकार के पास रहेंगे। उद्यम सारथी और अभ्युदय आर इनिशिएटिव है किस स्टेट का और यूनियन टेरिटरी का? गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश या फिर उत्तर प्रदेश? हाँ बच्चा, दिल्ली में ऑलरेडी ये चीज जो था ये लॉन्च की जा चुकी थी। सेशन को आप सभी एक बार लाइक कर दीजिएगा। यार तुम लोग इतना तो थोड़ा सा ग्रेटिट्यूड पे कर सकते हो, थोड़ा सेशन को लाइक तो कम से कम कर सकते हो। हाँ, सतीश कह रहे हैं बी, हर्षल कह रहे हैं डी। ओके, तुमने बेटा चाइनीज में जो नाम लिखा है वो भी कह रहे हैं यूपी, विक्रम भी कह रहे हैं सी। ना ना ना, ये है कौन सी जगह? ये है उत्तर प्रदेश, अपना यूपी। यहाँ पे चीफ मिनिस्टर उत्तर प्रदेश बोले तो अपने योगीनाथ, अपनी जो योगी सरकार है, योगी जी जो है, उन्हें रिसेंटली लॉन्च किया है मोबाइल ऐप उद्यान सारथी बोल के, ताकि भैया एम्प्लॉयमेंट के लिए, रोजगार के लिए। आपको याद होगा जब लॉकडाउन लगा था और बहुत सारे लोग जब वहां से माइग्रेट कर गए थे, तब भी योगी जी ने एक बात कही थी कि भैया अब हम लोग जो है फैक्ट्री स्टैब्लिश करने की तरफ ध्यान देंगे, अपनी तरफ ना बिजनेस को अट्रैक्ट करेंगे ताकि हमारे जो लोग हैं इनको बाहर जाने की जरूरत ना आन पड़े। तीन दिन का इवेंट था मार्किंग द यूपी दिवस जो अपना था। स्टेट ने अनाउंस किया था proposal to launch the Ayodhya coaching centre, जो कि बेनिफिट करेगा स्टूडेंट को जो कि प्रिपेयर कर रहे हैं वेरियस competitive exams के लिए, उनको यहाँ पे फ्री में पढ़ाया जाएगा और गाइडेंस जो है उनको प्रोवाइड कराई जाएगी। आपने बताना है कि किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है नेशनल माइग्रेशन सपोर्ट पोर्टल जिसका नाम है श्रम शक्ति। श्रम शक्ति यूनियन लेबर मिनिस्ट्री ने, यूनियन होम मिनिस्ट्री ने, union ministry of women and child welfare ने लॉन्च करा है इसको, या फिर यूनियन ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्ट्री ने लॉन्च करा है इसको। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलिए बताइए, जवाब दीजिए। अरे श्रीतम, ना ना ना, सबको लग गया ना कि श्रम नाम है, श्रम शक्ति, ऐसी तुम लोग एग्जाम में कंफ्यूज हो, श्रम शक्ति नाम है तो ये तो लेबर से है ना भैया, कनेक्टेड है, जाहिर सी बात है लेबर लेबर मिनिस्ट्री ने करा होगा। माइग्रेशन सपोर्ट पोर्टल लाया है, मतलब मजदूरों को लेके, जितने माइग्रेटेड हो रहे हैं उन लोगों को लेके, तो जाहिर सी बात है तो लेबर मिनिस्ट्री ने लेके आया होगा। ऐसे आप लोगों को एग्जाम में कंफ्यूज किया जाता है, पता है आप लोगों को।
यूनियन ट्राइबल अफेयर मिनिस्ट्री ने, वेरी गुड, बहुत कम बच्चों का जो है वो राइट है। हाँ जी, देखो union ministry of tribal affair ने लॉन्च किया dedicated portal that will help in the formulation of the state और नेशनल लेवल प्रोग्राम जितने भी होंगे आपके माइग्रेंट वर्कर के लिए। आगे बढ़िएगा। What is the outlay of the deep ocean mission? Outlay क्या था जो कि अनाउंस किया गया था अभी भी यूनियन बजट जो अपना आया था उस टाइप में कितना का, कितने पैसे का आउटले दिया गया था डीप ओशन मिशन के लिए? एक हजार करोड़ का, दो हजार करोड़, चार हजार या सात हजार पांच सौ करोड़ का, कितने का? पीहू चुप हो जाओ एकदम बिल्कुल, अभी बदमाशी नहीं। हाँ <laughs> मैं पीहू की बात, हाँ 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 जरूर जरूर जरूर, तुम लोग ना बदमाशी ना करो ज्यादा। <laughs> चार हजार करोड़। देखो यहाँ पे विच स्टेट ने इंडिया में इंट्रोड्यूस किया है सोलह डिजिट का यूनिकोड सिस्टम लैंड आइडेंटिटी की। जब तक आज तुम लोग के हंड्रेड क्वेश्चंस नहीं हो जाएंगे आज तुम लोग की क्लास जो है तुम लोग को बंद नहीं होगी। सुने मेरे डिफेंस वाले बच्चों, चलो पढ़ाई करो। सुनो अभी, विच स्टेट इंडिया में इंट्रोड्यूस किया सोलह डिजिट का Unicode system for land identity के लिए? भैया हमारे यहाँ ना पता है ना राइट टू प्रॉपर्टी, पहले ना हम जो हमारा देश जब आजाद हुआ तो हम बहुत प्यार से हमने इसको फंडामेंटल राइट में डाल दिया कि भैया हमारा मौलिक अधिकार है राइट टू प्रॉपर्टी। फिर भाई साहब जैसे केसेस हुए हमारे यहाँ, हम बोले जाते नहीं, ये तो सारे केसेस जो होने शुरू हो गए ये तो जमीन को लेके शुरू हो गए, इतने केसेस होने शुरू हो गए कि लास्टली जाके हमने इसको लीगल राइट बना दिया। तो भैया यहाँ पे भूमि पहचान जो है ना बहुत जरूरी है लैंड आइडेंटिटी। यहाँ पे क्या होता है, एक ईंटा बढ़ा दो, एक ईंटा बढ़ा के दूसरे का जमीन जो है अपने में मिला लो, है ना। थोड़ा सा जब बना रहे बाउंड्री अपना थोड़ा सा और इंक्रीज कर दो। कई बार कहते हैं ये प्रॉपर्टी हमारी, कोई कहता है ये प्रॉपर्टी सरकार की, कोई कहता है ये प्रॉपर्टी तो मेरे दादा परदादा की प्रॉपर्टी है। तो एक होता है ना लैंड आइडेंटिटी, आपने बताना है कि अभी किस स्टेट ने अभी भी लॉन्च करा है सोलह डिजिट का यूनिकोड सिस्टम लैंड आइडेंटिटी के लिए। बच्चे कह रहे उत्तर प्रदेश, कुछ कह रहे सी सी सी। अरे विक्रम, हाँ ये है कौन, अपना यूपी बोले तो उत्तर प्रदेश। सो जो ये सारा जो सिस्टम था ना, सोलह डिजिट का नहीं लेकिन एक पट्टा सिस्टम चलता था। शेर शाह सूरी का टाइम पीरियड आप लोग को याद होगा, मिडाइवल हिस्ट्री अगर आपने पढ़ा है ध्यान से तो मैंने पढ़ाया भी था आपको इसके बारे में कि शेर शाह सूरी का टाइम पीरियड था जिस टाइम पे ना पट्टा सिस्टम चलाया था उसने कि भैया किसकी ज़मीन कौन सी है ताकि वो पता चल पाए, सबको पट्टा प्रोवाइड कराया जाता था। तो स्टेट गवर्नमेंट जो अपनी यूपी के उसने इंट्रोड्यूस किया एक सिस्टम जिसमें सोलह डिजिट का यूनिकोड होगा ताकि जितनी भी लैंड होल्डिंग है स्टेट के उसमें मार्क किए जाएंगे, ताकि आगे चल के कोई भी डिस्प्यूट, कोई भी झगड़ा झमेला जो है वो कुछ भी वो ना हो।
<laughs> As per the recent statistics released by the MOHUA, which state ने टॉप किया disbursal of loan PM Svanidhi scheme के तहत? बताइएगा। बिहार ने, यूपी ने, गुजरात ने या फिर मध्य प्रदेश ने? किसने? हाँ जी सिमरन, अरे हाँ अनस बहुत अच्छे हो आप, चलो अभी पढ़ाई करो। हर्षल अच्छा शुक्रिया। बताइए। अरे वापस से सेम पीएम स्वनिधि योजना के तहत ऋण वितरण में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? उत्तर प्रदेश। हर चीज को सबसे पहले इंट्रोड्यूस करता है, जब भी सेंटर में कोई चीज आती है ना, सब हमारे फायदे के लिए लाई जाती है। अगर सही ढंग से अगर देखोगे ना, समझोगे चीजों को तो। ना ना ना, हाँ जी, अब देखो यहाँ पे over 55,000 water structure were inaugurated under जल uh, क्या है इसका, जल अभिषेकम वाटर कंजर्वेशन कैंपेन हुआ था स्टेट में। जल अभिषेकम वाटर कंजर्वेशन कैंपेन था। भैया पानी जो है, पानी को बचाव बहुत जरूरी है, चाहे वो बारिश का पानी हो, उसको भी हमने बचाव के लिए बहुत सारे तरीके जो है हमने बताए हैं उसके लिए। बताइएगा पचपन हजार वाटर स्ट्रक्चर जो इनाग्रेट किए गए थे जल स्कीम के तहत, बताइएगा जल अभिषेकम के तहत महाराष्ट्र में, गुजरात में इसका उद्घाटन हुआ था, मध्य प्रदेश में हुआ था या फिर कर्नाटका में हुआ था। मैं भी यूपी में ही पैदा हुआ था। अच्छा अरविंद शुक्रिया। चलिए अभी जवाब दीजिए। गुजरात, गुजरात, अरे MP MP MP, very good, बहुत सारे बच्चों ने सही जवाब दिया है, वेरी गुड। ये होती है ना, ऐसे पता चलता है कि अपनी जो प्रैक्टिस है हमने कहाँ तक पढ़ाई करी है और कहाँ तक हमने सही पढ़ा है, ऐसे पता चलता है ना। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया गारंटी करता है which of the following state of India. आ इधर आ जाओ। Constitution of India guarantees which of the following to the states of India. Territorial integrity के बारे में गारंटी देता है आपका संविधान जो है, हमारे फाउंडिंग फादर ने जब इसे कंस्ट्रक्ट किया था हमारे संविधान को, तो इसके बारे में टेरिटोरियल इंटीग्रिटी के बारे में, sovereignty, right to succeed from union, या फिर none of them, which one? You are like डोल। अच्छा ओके शुक्रिया, कोई बात नहीं, मोबाइल चार्ज कर लीजिए। बताओ। अरे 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 विक्रम, नन ऑफ देम, कुछ ऐसा है ही नहीं यहाँ पे। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है does not guarantee any of the above states, सीधी सी बात है। Which of the following word is not included in the preamble of the constitution of India? इनमें से कौन सा शब्द जो है हमारे संविधान में के प्रियम्बल में इंक्लूडेड नहीं है? ये वही प्रियम्बल है जो सबसे पहले ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के नाम से, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के नाम से पास किया गया था किसके द्वारा? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। इक्वालिटी, लिबर्टी, सैंक्टिटी या जस्टिस, कौन सा शब्द जो है इसमें से आपके प्रियम्बल में नहीं दिया है? मैम आप शादी मत करना। क्यों, क्या हो गया भैया? नहीं वो तो नहीं करेंगे, लेकिन क्या क्या हो गया तुम लोग को? Very good Royal Dwivedi, Rahul Dwivedi, anyone else? हम रो रो के नदी बहा देंगे। <laughs> अच्छा, सतीश, वरदान, हर्षल, गोपीनाथ, अनस, विक्रम, अरे that's sweet. Pihu, very good very good. अरे भैया सैंक्टिटी हमने कभी पढ़ा ही नहीं, हमने देखा ही नहीं, हमारे यहाँ दिया हुआ है। हमारे यहाँ क्या प्रियम्बल में, we the people of India are having solemnly resolved to constitute India into sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizen social, economic and political liberty of thought, expression, belief, faith and worship. आपके पास यहाँ पे आप इंडिया में हैं, आपको यहाँ जस्टिस प्रोवाइड कराया जाता है, चाहे आप किसी फील्ड की बात कर रहे हो, सोशल फील्ड की बात कर रहे हो, इकोनॉमिक फील्ड की बात कर रहे हो, पॉलिटिकल फील्ड की आप बात कर रहे हो, हर जगह में आपको न्याय जो है वो प्रदान किया जाएगा। लिबर्टी है आपको, आपको यहाँ पर फ्री है अपने थॉट्स को एक्सप्रेस करने के लिए, आपकी जो बिलीफ है, आपको जो फेथ है, आप किसकी पूजा करना चाहते हैं, किसे मानना चाहते हैं, आप जिसके बारे में आपकी जो भी थॉट्स हैं, लेकिन हाँ वो थॉट्स बस डिफेमेशन की तरफ नहीं जाने चाहिए, वरना केस दर्ज हो जाएगा आपके ऊपर, है ना। इक्वालिटी, यहाँ पे हर कोई बराबर है, चाहे वो स्टेटस की बात कर रहे हो, चाहे आप अपॉर्चुनिटी की बात कर रहे हो, यहाँ कोई भी आप स्टेटस में ऊपर नीचे यहाँ पे तौल नहीं सकते आप किसी को भी। और हम सबको इक्वालिटी को प्रमोट करना चाहिए, everyone. Fraternity, assuring the dignity of the individual and unity and the integrity of the nation. हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो कि 26 डे ऑफ नवंबर 1949 का हुआ था, हमने अडॉप्ट किया था, इनैक्ट किया था और अपने आप को हमने संविधान दिया था और हमारे फाउंडिंग फादर्स ने बहुत ही खूबसूरती से हमारा संविधान डिजाइन किया था। बताओ, which among the following is the supreme commander of the Indian armed forces? आपको बताना ये है कि भारतीय सशस्त्र बलों का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? हमारे president of India, vice president of India या प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया या फिर डिफेंस मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया, कौन होता है? President of India. अरे भैया हमारे यहाँ सुप्रीम कमांडर होते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। चलिए आगे बढ़िए। In which year the first meeting of Rajya Sabha was held in independent India? अच्छा, सबसे पहली बात भैया, हमारा संविधान कब बनके तैयार हुआ था? 1950 के टाइम पे। तो हमारी पहली मीटिंग राज्यसभा की जो हुई थी, हमारे याद है ना, हमने दो हाउसेस बनाए थे, लोअर हाउस और अपर हाउस, राज्यसभा एंड लोकसभा। अब आपने ये बताना है कि राज्यसभा की जो पहली मीटिंग हुई थी हमारे स्वतंत्र भारत में, ये किस वक्त पे हुआ था? 1950 में, 1952 में, 1953 में या फिर 1954 में, कब हुआ था?
इट्स 1952, 1952, बात आई समझ में? 1952। अरे भैया 1950 में तो हम लोग आजादी हुए थे, तो जाहिर सी बात है ना, जाहिर सी बात क्या आती है आप लोग की कि हाँ जी मैम जब 1950 में आजादी हुए तो 1952 में क्या होगा, आपकी मीटिंग जो थी राज्यसभा की वो हेल्ड हुई थी। डन, आगे बढ़ो। हाँ हाँ, very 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 good very good very good. चलो आगे बढ़ो। देखो यहाँ पे what fraction of Rajya Sabha member retire every two years. आपने बताना है कि राज्यसभा के मेंबर किस फ्रैक्शन में हर दो साल पर रिटायर होते हैं। आपको पता है आपकी राज्यसभा जो होती है वो डिसॉल्व नहीं होती है लोकसभा की तरह। आपकी लोकसभा जो है डिसॉल्व हो जाती है, पता है आपको, मैंने इस पर ऑलरेडी बताया था, आपको सेशन भी कंडक्ट कराया है। अरे रैंडम क्या हो गया, 1947 बताया था मुझे तो किसी ने, किसने बता दिया था तुम्हें गौरव 1947 में? हाँ, वन थर्ड मेंबर जो है हर दो साल बाद राज्यसभा से रिटायर हो जाते हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा, राज्यसभा जो है कि आपकी परमानेंट हाउस है, ये टेम्पररी हाउस तो है नहीं, परमानेंट हाउस है, ये कभी भी डिसॉल्व नहीं होती, कभी खत्म नहीं होती। हमने इसका संरचना इतने ब्यूटीफुल तरीके से, हमारे फाउंडिंग फादर ने इतने ब्यूटीफुल तरीके से किया था। एक ऐसी जगह जहां पे कहीं को भी किसी को ऐसा फील ना हो कि भैया एक स्टेट जो है हमसे बहुत बड़ा है, एक स्टेट जो है हम छोटे स्टेट के, जैसे हम आसाम से आ रहे हैं, एक स्टेट कोई यूपी से आ रहा है, है ना, तो यहाँ पे कहीं को भी ऐसा ना लगे कि पार्शियलिटी हो रही है। तो स्पीकर जो बनाए, यहाँ पे जो चेयरमैन बनाया जाता है वो कोई भी यहाँ के लोग को नहीं बनाया जाता जैसे लोकसभा में बनाया जाता है। यहाँ किसको बनाया जाता है? वाइस प्रेसिडेंट को बनाया जाता है। आगे बढ़िएगा। Which among the following was the first attempt to regulate the affair of English East India Company in India? कौन सा पहला अटेम्प्ट लाया था भैया ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने आप को रेगुलेट करने के लिए इंडिया में? पिट्स इंडिया एक्ट 1784 वाला, चार्टर एक्ट 1833 वाला, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 या फिर चार्टर एक्ट 1813 का, कौन सा बताइए? वैम्पायर क्या हो गया? <laughs> नाम तुम लोग ऐसा रख दो ना कि बोलने में भी लग जाता है। उपराष्ट्रपति, हाँ जी हाँ जी बताइए। 65 का C, very good Harshal, it's regulating act 1773। आप लोग सेशन को लाइक नहीं कर रहे हैं, क्यों? सेशन को एक बार लाइक कर दीजिए सभी के सभी, और शेयर कीजिए, बाकी सारे लोगों में भी शेयर कीजिए सेशन को, ताकि सब तक सेशन जो है वो पहुंच पाए, बाकी सारे लोगों तक आपका सेशन जो है ये पहुंच पाए।
रेगुलेटिंग एक्ट 1773 जो कि पहला लैंडमार्क है कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट में इंडिया में। इस एक्ट के थ्रू ब्रिटिश पार्लियामेंट जो है पहले टाइम इंटरफेयर करती है इंडिया के अफेयर्स में, इंडिया की चीज़ों में। भैया पहले ही आए थे सिर्फ और सिर्फ ट्रेडिंग करने के लिए। Battle of Plassey, Carnatic war, अभी ये कुछ चीज़ें जो थी ना इनको बाद में एक तरीके से ऐसे स्टैब्लिश कर देती कि भैया तुम जो है यहाँ पे अब तुम राज करने आए हो, जबकि खुद इनके वहाँ के लोग जो थे ना वो खुद इस बात से खुश नहीं थे कि जब तुम वहाँ पे गए हो ना ट्रेडिंग करने के लिए, चीज़ों को देखने के लिए, तो ये राजपाट क्या करना शुरू कर दिए तुम लोग, ट्रीटी कर करके जब जहाँ पे हार रहे हो, जब देखो तुम ट्रीटी कर लिए और फिर राज करना शुरू कर दिए। प्राइम मिनिस्टर जो थे इंग्लैंड के at the time of the regulating act was Lord North. अच्छा, गेम ऑफ थ्रोन्स याद आ रहा है लॉर्ड नॉर्थ सुन के। आगे बढ़ो। <laughs> Constitution of India derives its ultimate authority from कहाँ से लेती है? हमारा संविधान जो है अपना अल्टीमेट अथॉरिटी कहाँ से लेता है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया से, पार्लियामेंट ऑफ इंडिया से, या पीपल ऑफ इंडिया, या फिर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ इंडिया? बताइए, बताओ। हमारे संविधान का अल्टीमेट अधिकार जो प्राप्त होता है वो पीपल ऑफ इंडिया, लोगों से प्राप्त होता है, जो यहाँ के लोग हैं, जो इंडिया के लोग हैं, इनसे। देखो यहाँ पे we the people of India do hereby adopt, enact and give ourself this constitution, and now this implies that direct authority of the people cannot be claimed or suppressed by the legislature or anyone. Under this constitution, legislature is a representative body और people जो they constitute the ultimate sovereign. So people यहाँ पे जो हम आप हैं, ये है पावर, असली सत्ता है। आगे बढ़िए, कोई बात नहीं। Now, which article of the Indian Constitution give an extensive original jurisdiction to the Supreme Court in regard to enforcement of fundamental right? कौन सा हमारा संविधान का कौन सा अनुच्छेद मौलिक अधिकारों को परिवर्तन के संबंध में, प्रवर्तन के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय के रूप में अगर हम देखें तो भैया एक व्यापक मूल अधिकार का क्षेत्र देता है। आर्टिकल 22, आर्टिकल 32, आर्टिकल 35 या आर्टिकल 37, विच वन? बताओ बताओ बताओ। इसको हार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है, आपका आर्टिकल 32, जो कि ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन देता है सुप्रीम कोर्ट का, ताकि अब जितनी भी मैटर्स जो कि रिलेटेड है ना फंडामेंटल राइट से जुड़े हुए, आप सीधे अप्रोच कर सकते हो। Supreme Court is empowered to issue direction, order, writ कर सकते हैं। रिट के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था आप लोगों को, including writ in the nature of habeas corpus, mandamus, prohibitions, quo warranto, certiorari to enforce them. And Article 32 also empowers an individual to approach directly to the Supreme Court. अगर आपको लगता है कि आपका मौलिक अधिकार किसी भी तरीके से किसी ने भी वॉलिएट किया है, आप सीधे सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच कर सकते हैं, आप जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पे। आपके संविधान का गारंटर कौन है? सुप्रीम कोर्ट है। आपका गार्जियन कौन है? सुप्रीम कोर्ट है।
है ना। इसीलिए हमेशा क्या होता है कि जब भी बात चलती है ना आपकी फंडामेंटल राइट्स की और डायरेक्टिव प्रिंसिपल की, तो हमेशा फंडामेंटल राइट जो है डीपीएसपी से हमेशा ऊपर हो जाता है। क्यों हो जाता है? Just because of this reason, क्योंकि यहाँ पे गारंटी देने वाला कोई है, क्योंकि ये इनफोर्सेबल है कोर्ट में, आपका मौलिक अधिकार, आपका फंडामेंटल राइट जो है ये इनफोर्सेबल है, that's why. Now the thing is that आगे बढ़ो, the first no confidence motion was moved in the Lok Sabha in which of the following year? पहला, कहते ना, पहला हमारे लोकसभा में जो नो कॉन्फिडेंस मोशन जो पहली बार मूव किया था लोकसभा में, वो किस साल में किया गया था? 1960 में, 1963 में, 1965 में या फिर 1969 में? प्रवेश, शुक्रिया। रवि, विक्रम 1960। थोड़ा सा आप लोग डाउन हो रहे हो। आ, हर्षल कह रहे हैं डी, ना ना ना, अभी थोड़ा सा गलत हो रहे हो। 1963, 1963 नो कॉन्फिडेंस मोशन जो कि मूव किया गया था लोकसभा में आचार्य कृपलानी के द्वारा अगस्त 1973 में, immediately after the destroys India China war जो हुआ था उस टाइम पे, जिस टाइम पे आपका यूएपीए एक्ट लाया गया था, जिस टाइम पे पीडी एक्ट को हमने दोबारा से रिफॉर्म कर दिया था, उस टाइम पे जब नेशनल सिक्योरिटी लॉ की तरफ हम बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे थे उस मोमेंट पे। Many key feature of the constitution such as the federal structure of government, provincial autonomy, a bicameral central legislation and the principle of separation of power. ये डायरेक्टली कहाँ से लिए गए हैं? ये जितनी भी मैं आपको बता रही हूँ, विशेषता बता रही हूँ, संघीय संरचना, प्रांतीय स्वता, केंद्रीय विधायिका, ये जितनी भी चीज़ें आप देख रहे हैं, बाइकैमरल सेंट्रल लेजिस्लेशन जो है, ये सारे सेपरेशन ऑफ पावर, सारे polity मैंने आप लोगों को कवर किए हैं ऑलरेडी, ये सारे लेक्चर्स मैंने आपके कवर किए हैं। जिन लोगों ने नहीं देखा है, आप लोग अनअकैडमी डिफेंस स्क्वाड पे जाइए, वहाँ पे प्लेलिस्ट आपकी बनी हुई होगी polity की क्लासेस की, जहाँ पे सारी क्लासेस जो हैं आपकी लाइन से लगी हुई होंगी। नेहरू रिपोर्ट 1998 वाले से हमने लिया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 वाले से हमने लिया है, या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से, या फिर इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 से। जवाब गोविंद कह रहे हैं 1935। वेरी वेरी गुड। ये वही चीज है जिसको हमने सबसे पहले जब हमारे ऊपर, जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट लाया गया और हमारे ऊपर थोपा गया, बहुत सारे पन्नों से लाके हमारे ऊपर डाल दिया गया था, डायआर्की के बारे में था, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी के बारे में था, तो हमने इसको रिजेक्ट कर दिया था। हमने कहा था कि भैया हमें अपना संविधान चाहिए। ये वही एक्ट है, वही एक्ट है जो हमारे पास, देखो 1934 में, अच्छा सुनो यहाँ पे देखो, ध्यान दो रवि, 1934 में सबसे पहले मानवेंद्र नाथ रॉय, एम एन रॉय ने मांग किया था सबसे पहले कि भारत का अपना संविधान होना चाहिए। चलो अब तुम कहते हो, अभी सुनो बातों को। कहा था एम एन रॉय साहब ने कि हमारा अपना संविधान होना चाहिए, सबसे पहले मांग किया था। ये वही आदमी है जो कि आपकी कम्युनिस्ट पार्टी के सबसे दिग्गज नेता थे, सीनियर लीडर। ये वही इंसान है जो जब मैक्सिको में गए थे तब इन्होंने मैक्सिको जाके कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना करी थी। इन्होंने सबसे पहले कहा कि भारत को अपना संविधान चाहिए, हम आपके हिसाब से गवर्न नहीं होंगे, हम आपकी ट्रीटीज के हिसाब से नहीं चलेंगे, हमें अपने हिसाब से चलना है, हमें अपने संविधान के थ्रू हमें काम करना है। 1934 में सबसे पहली बार मांग की गई थी, इसके बाद जवाहरलाल नेहरू ने भी मांगा था। तो 1935 में, अब चूंकि ब्रिटिश के काफी प्रेशर क्रिएट हो चुका था, 1935 में ब्रिटिशर्स लेके आती है एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में, जिसमें कुछ की फीचर्स थे कि क्या क्या होगा, कैसे कैसे वो संविधान क्या क्या रहेगा। हमने पढ़ा, हमने देखा, बहुत लंबा चौड़ा संविधान के रूप में लाके हमें दिया गया था, लेकिन हमें पसंद नहीं आया, हमने मना कर दिया। हमने कहा भैया ये संविधान जो है ये हमें पसंद नहीं आता है। अब देखो, ये वो वक्त था जब वर्ल्ड वॉर का टाइम था और ब्रिटिशर्स ने बिना हमसे पूछे हुए इंडिया को वर्ल्ड वॉर का पार्टी बना दिया था। उस टाइम पे गांधी जी इसके खिलाफ थे। गांधी जी ने कहा कि भैया बिना हमसे पूछे हुए तुमने हमें वर्ल्ड वॉर का पार्टी कैसे बना दिया। तो ब्रिटिशर ने कहा कि सुनिए, एक काम कीजिए, हम आपके ना संविधान बनाने में आपकी मदद करेंगे। आप लोग अपना संविधान चाहते हैं, आप लोग को अभी तक आपका संविधान नहीं मिला है, तो आपका संविधान बनाने में हम आपकी मदद करेंगे। अब जिन्ना भैया अग्री थे कि बना दिया वर्ल्ड वॉर का पार्टी बना दिया, लेकिन जिन्ना के बोलने से क्या ही होता है, है कि नहीं। <laughs> लोग हमारे, और उसके बाद आप ये कह रहे हो कि आप वर्ल्ड वॉर का पार्टी बन जाओ, ऐसा पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है। अब 1940 में ये लोग करते हैं क्या, संविधान बनाने के लिए हमारे यहाँ आता है ऑगस्ट ऑफर, जिसमें लोग संविधान से रिलेटेड चीजें लेके आते हैं। ये हमें पसंद नहीं आता और हमें रिजेक्ट कर देते हैं इसको। इसके बाद आपका आता है क्रिप्स मिशन। क्रिप्स मिशन आता है, वो भी संविधान बनाने के लिए उतरी होती है, लेकिन उसकी भी चीजें हमें पसंद नहीं आई होती और हम उसको रिजेक्ट कर देते हैं। बाद में उतरता है हमारा क्या, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली आता है। अब ये जब लैंड करती है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जब लैंड करती है, जो मिशन जब लैंड करती है, जिसमें आपके तीन लोग आते हैं, स्टैफोर्ड क्रिप्स, पैथिक लॉरेंस और अलेक्जेंडर। ये तीन लोग जब आते हैं और पूरे ढांचा बना के आए होते हैं, क्योंकि पहली बार इनके दो प्रपोजल तो जो थे ऑलरेडी संविधान बनाने को लेके, इंडिया का संविधान बनाने को लेके रिजेक्ट हो चुके थे। तो ये सारे कदम जो थे फूक फूक के रख रहे थे। इस बार इन्होंने प्रॉपर सेपरेशन किया था कि भैया मुस्लिम की डिमांड थी कि उनको सेपरेट इलेक्टोरेट चाहिए था, जो कि लखनऊ पैक्ट में वैसे भी हमने मंजूरी दे दी थी, लेकिन चूंकि जब संविधान बन रहा था तो वोटिंग कराई गई थी, तो हमने एक लूज पॉइंट बनाया, हमने दो पॉइंट निकाले थे वहां से। एक पॉइंट जहां हमने मुसलमानों जहाँ पे क्षेत्र था उनको दिया, एक साइड जहां पे जो जनरल वाले लोग थे हमने उनको दिया, और उसके बाद वोटिंग कंडक्ट कराई गई थी और सब कुछ काफी स्टेबल चल रहा था, अनटिल अनलेस थोड़ा बहुत आगे चल के इश्यूज हो गए और हमने इसके बारे में ऑलरेडी कवर किया ही है polity के चैप्टर में। आगे बढ़िएगा।
ट्रस्ट में अगर मेरे हाथ में पावर होती तो मैं ये लोकी यादव को पक्का ब्लॉक कर दी होती, मैं कब का ब्लॉक कर दी होती। जी मैम ये लक्ष्मीकांत में है। हाँ जी, ये लक्ष्मीकांत की किताब में है, क्योंकि polity के लिए वो सबसे बेस्ट किताब है। बच्चा दिनेश मीना, हम हिंदी में ही आपसे बात करते हैं, राष्ट्रीय भाषा तो नहीं है लेकिन हिंदी में ही आपसे लोगों से बात करते हैं। अभी तक तो फारसी नहीं आती है मुझे, आती तो पक्का बोल लेते उसमें भी, लेकिन बात जनरली आप लोग उसमें समझाती भी हिंदी में ही हूँ आप लोगों को, है ना। आगे बढ़िए। Article 20 of the Indian Constitution is an important fundamental right. आपको पता है आर्टिकल 20 जो है हमारे संविधान का एक इंपॉर्टेंट फंडामेंटल राइट है, क्योंकि वो प्रोवाइड करता है प्रोटेक्शन। किस रिस्पेक्ट में? अगर आपको भैया कन्विक्शन फॉर ऑफेंस हो जा रहा है तो उस टाइप में आपने ये बताना है कि which of the following is not safeguard under article 20। अनुच्छेद 20 के तहत कौन जो है सुरक्षा प्रदान नहीं करता है? Ex post facto law, double jeopardy, prohibition against self incrimination, right to be produced before a magistrate within 24 hours. बताइएगा। अरे हर्षल, फटाफट जवाब। अरे यार सीधी सी बात है, इंपॉर्टेंट आर्टिकल 20 की बात करें, एक्सपोज टू फैक्टो लॉ इसके तहत तो नहीं होगा। डबल जीपार्डी के अंदर आप सेम ऑफेंस के लिए एक ही बार, मतलब सेम ऑफेंस के लिए दो बार आप एक ही आदमी को नहीं कर सकते हो, नहीं ये भी नहीं हो सकता। प्रोहिबिशन अगेंस्ट सेल्फ रिक्रिमिनेशन नहीं, ये हुआ ना right to produce before the magistrate within 24 hours. कोई भी अगर मॉडरेटर में बैठे हुए तो प्लीज लोकी यादव को ब्लॉक कीजिए। चौहान जी हमें पता है इसके बारे में, लेकिन हमारा जो काम है पढ़ाना, तो हम तो पढ़ाएंगे ही आपको। शायद यहाँ बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो पढ़ते हैं, जेन्युइनली पढ़ते हैं। <laughs> हाँ चलो, right to produce before a magistrate within uh, 24 hours, safeguard against arbitrary arrest and detention provided under article 22 के अंदर पड़ता है। आगे बढ़िएगा। Which among the following freedom guaranteed by Constitution of India include the right to know and the right to be informed as implied rights? बताइएगा। Freedom of speech and expression के बारे में बात कर रही हूँ, या फिर आपके पास ये फ्रीडम है कि आप किसी प्रोफेशन को प्रैक्टिस कर सकते हो, डॉक्टर बनने का मन डॉक्टर बन जाओ, वकील बनने का मन वकील बनो, इंजीनियर बनने का इंजीनियर बनो, लेकिन उसके लिए पढ़ाई करनी जरूरी है, राइट। हाँ, लेकिन ऐसा नहीं है जैसा हालत अफगानिस्तान का हो रखा है। ओ my God, मतलब सोच के भी अजीब हो जाता है। Freedom of assembly, freedom to move freely throughout the territory of India. शुक्र मनाओ कि पटेल साहब थे और पटेल साहब ने भैया सबको मना लिया कि आप लोग इंडिया का पार्ट बन जाइए, वरना पता चलता ना कि हम लोग जो फ्रीली इधर उधर मूव करते हैं ना, अभी अभी वीजा लेके इधर उधर मिलने जाते तुम लोग अपने रिश्तेदारों से। <laughs> हाँ दैट्स ट्रू। चलिए जवाब जवाब जवाब।
हर्षल कह रहे हैं 72 का डी। एनीवन एल्स? एक बार वापस से सोचिए, मैंने आपसे पूछा है कि भारत के संविधान द्वारा गारंटीड निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता के निहित अधिकारों के रूप में जानने का अधिकार और सूचित किए जाने का अधिकार शामिल है? Freedom of speech and expression. That's true, that's true Chauhan, but क्या कर सकते हैं अभी। देखिए यहाँ पे article 19 clause 1 subsection E includes the right to know and the right to be informed. It is worth the note that media, print and electronics are the eye and the ear of the citizen, and it's true. Unless media freedom to report the court proceeding is protected, the right is known as impaired. आगे बढ़िएगा। The right to free and compulsory education जो है आपका RTE Act जो है 2009 वाला, enacted in 2010, provides a justiciable legal framework for providing free and compulsory education to children in age group of कितना? कहा है भैया कि कितनों के बच्चों के एज में आप इतना जो है कंपलसरी है आपको शिक्षा प्रदान करना। आपको पता है ना, सुप्रीम कोर्ट ने राइट टू एजुकेशन को लिंक कर दिया है राइट टू लाइफ से। देखो पहले का टाइम तो चल भी जाता था, अगर बिना पढ़े हो तब भी चल जाता था। जब 1928 का वो टाइम पीरियड था, जब 28 महीने का इलेक्शन हुआ था, जिस टाइम पे इस आधार पे वोटिंग कराई गई थी कि कौन कितना पढ़ा लिखा है, किसके पास कितनी ज़मीनें हैं, उस आधार पे। आज की ज़िंदगी में अगर आपके पास एजुकेशन नहीं है तो वाकई में जीना बहुत डिफिकल्ट है। आज लाइफ चेंज हो चुका है। आप लोग एक काम कीजिए, मैंने उसको अपने साइड से ब्लॉक कर दिया, इसलिए मुझे उसके कमेंट्स दिखाई नहीं दे रहे। लॉकी जो भी था वो बंदा, मुझे उसके कमेंट्स दिखाई नहीं दे रहे हैं। आप लोग अपने अपने साइड से उससे रिपोर्ट या ब्लॉक कर दीजिए, आप सभी को दिखाई नहीं देंगे। जो जो अपने साइड से जिस भी बंदे को या किसी को भी ब्लॉक करेंगे उनको उनके कमेंट्स जो है शो नहीं करेंगे। जैसे मैंने ब्लॉक कर दिया तो मुझे ऑलरेडी शो नहीं हो रहा है। हाँ जी, पीडीएफ जो है आप लोग को मिल जाएगी अनअकैडमी डिफेंस स्क्वाड चैनल के ऊपर, मैं प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है। हाँ, 6 से लेके 14 साल तक में कहा गया है। वेरी गुड, वेरी गुड। चलो यहाँ पे आगे बढ़ो। Which act created a new office of High Commissioner for India in London and transferred to him some of the function performed by the Secretary of State of India? Indian Council Act 1909 वाले ने पावर दी थी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 वाले ने दी थी, या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 वाले ने, या फिर इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 वाले ने। Which one? हाँ, जो जो ने लोगों ने ब्लॉक करा होगा उन लोगों को नहीं दिख रहे होंगे।
अरे ये वही एक्ट है जिस एक्ट को एग्जामिन करने के लिए कौन आया था? साइमन आया था, याद करोगे तुम लोग? साइमन आया था और साइमन ने फिर इसकी रिपोर्ट जाके जमा की थी। ये वही साइमन जिसके बाद हमने बोर्ड वोर्ड नारे वारे लेके हम लोग कह रहे थे ना साइमन गो बैक, वो वाला Simon. Very very good, very good, very good. 1919 वाला जो आपका एक्ट था वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 वाला। डन। हाँ जी वरदान बोलिए। अरे राम सिंह शुक्रिया। आदर्श ओके, कौशिक वैम्पायर, हाँ जी बोलिए वैम्पायर, हर्षल, हाँ वेरी वेरी गुड। आगे बढ़ो। Who was the first governor general of Bengal? बाद में इसी गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को कन्वर्ट कर दिया जाता है किसमें? गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया में। फिर और आगे चल के बाद में क्या किया जाता है? गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल अलग कर दिया जाता है, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया अलग कर दिया जाता है, दोनों के पावर को अलग कर दिया जाता है। खैर, पहला गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल हमारे कौन थे बताना? अरे भैया वॉरेन हेस्टिंग, याद है ना इन लोग का नाम कैसे पड़ता था? इनका असली नाम अलग होता था, इनको ये उपाधियां मिलती थी, कॉर्नवालिस हो गया, बेंटिक हो गया, उपाधियां मिलती थी इनको। अंडर द रेगुलेटिंग एक्ट 1773 लाया गया था। इस एक्ट के तहत governor of Bengal become the governor general of Bengal. और इसके बाद पहला जो रहे थे वो लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग रहा था। आगे बढ़ो, किस डेट पे इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने अडॉप्ट किया था नेशनल फ्लैग ऑफ इंडिया को? कौन सा दिन था वो बताओ? मैम जरा जूम करो। क्या जूम करे बेटा तुम लोग तुम्हारे लिए बताओ जरा। बी तुम लोग कैसे कह रहे हो? बी कैसे कह रहे हो? कोई ए कैसे कह रहे हो? ये ये यही कंफ्यूज होते हो तुम लोग, यहीं पे कंफ्यूज होते हो। यस हर्षल ने बिल्कुल सही जवाब दिया सी। रवि कह रहे हैं डी ना बेटा, विपुल बी डी, अच्छे सी, वरदान कह रहे हैं सी, प्रतिमा सॉरी आरती विपुल, कोई बात नहीं कोई बात नहीं। अनस, ओम प्रकाश त्रिवेदी, विपुल, गुंजन, गोपीनाथ, हाँ इट्स सी बाईस जुलाई 1947, समझे? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने अडॉप्ट किया था नेशनल फ्लैग को। हमने 22 जुलाई 1947 को national flag of India was designed by Pingali Venkayya. He was a freedom fighter भी रहे थे, served as a soldier in the British army in South Africa during the Anglo Boer war जो हुआ था अफ्रीका में। आगे बढ़िए, Who among the following was not among the seven member of the drafting committee of the Constituent Assembly? आपकी ड्राफ्टिंग कमेटी आई थी जिसको हम कहते हैं प्रारूप समिति के नाम से हमने जाना था, जिसको जिसके चेयरमैन कौन थे? बी आर अंबेडकर साहब थे। ये वही ड्राफ्टिंग कमेटी थी जिसने आपका संविधान ड्राफ्ट किया था। सात मेंबर थे, उसमें आपको बताना ये है कि इनमें से कौन से जो थे ये उन सात मेंबर में से नहीं थे, आपने ये बताना है।
बोर्ड पे क्लास आप लोग की बहुत जल्दी बोर्ड पर क्लास जो है आप लोग की आ जाएंगी। अभी इस पर पढ़ाई कर लीजिए और शांति से, थोड़ा सा शांति रख के, ऐसे ना लंबी वाली सांस लो और थोड़ा सा शांति से बैठो, कॉपी पेन लेके और पढ़ाई पे ध्यान दो। बात समझ में आई? Very very good Harshal Gopinath. नहीं बेटा गोपीनाथ ए नहीं होगा, गलत। हर्षल का सही है। रोहित कह रहे हैं बी। अरे जीवी मालवांकर, के एम मुंशी कैसे कह रहे हो यार? के एम मुंशी तो थे इसमें, अलादी कृष्ण स्वामी अय्यर भी थे, के एम मुंशी थे, सैयद मोहम्मद सदुल्ला भी तो थे, जीवी मालवांकर कहाँ थे इसमें? सीरियसली बता रही हूँ, चुपचाप जाओगे अनअकैडमी डिफेंस स्क्वाड पे, वहां पे जाके प्लेलिस्ट देखोगे, प्लेलिस्ट वहां पे लगी हुई है मेरी क्लासेस, एक बार जाके क्लासेस को एक बार जाके चेक करोगे तुम लोग। पूरा ये सारा जितना भी पढ़ा रही हूँ ना, सारा का सारा पढ़ाया हुआ है तुम लोगों को, उसके बावजूद ऐसी गलतियां। और वो भी बताओ, ऐसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक पे ऐसी गलतियां होती है। B R Ambedkar, N Gopal Swami Iyer Nagar, Alladi Krishna Swami Iyer, D M K M Munshi, Syed Asadullah, M Madhava Rao और टी टी कृष्णमाचारी, सारे लोग थे मौजूद। कंसेप्ट ऑफ जुडिशियल रिव्यू जो इंडिया में है, ये अडॉप्ट किया गया था संविधान में, कहाँ से, किस कंट्री से, आपको पता है? जब हमारा संविधान बन रहा था ना, तो हमने बी एन राव साहब को कहा था कि आप जाइए और जाके पता कीजिए, सारे देशों का संविधान लेके आइए, जिन जिन देशों का संविधान बन चुका है, ताकि हमें आइडिया मिल सके। बी एन राव साहब जाते हैं, संविधान का आइडिया लेते हैं जाके, और जब हमारा संविधान बन रहा था तो 64 कंट्रीज का संविधान को लेके हम बैठे थे। सबका एक एक पैरा पढ़ा, एक एक चीज पढ़ा, क्या अच्छी चीज हो सकती, क्या हम उनसे ले सकते हैं, समझ रहे हो? फिर हमने क्रिटिसाइज करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। हमारी आदत है ना क्रिटिसाइज करने की, कोई अच्छी चीज अगर मिल रही है ना तब भी हम क्रिटिसाइज करेंगे उसको। नहीं होता, बैठे रहते घर पे केबीसी में कोई जवाब दे रहा होता है, अरे यार शिट गलत जवाब दे रहा है, हम होते तो सही जवाब देते इसकी जगह पे, क्योंकि क्रिटिसाइज करना तो कहते हैं ना खून में है, कभी अप्रिशिएट नहीं करेंगे लोगों को, लेकिन हाँ ट्रोल जरूर करेंगे। बताइएगा जुडिशियल रिव्यू जो है किस कंट्री से हमने लिया था? यूएसए से, जर्मनी से, यूएसएसआर जो कि आज आपका क्या है, सोवियत यूनियन, याद है तुम लोग को, रशिया और ऑस्ट्रेलिया, किससे लिया था हमने? ए ए ए अनुराग, अरे बच्चा मैं सॉरी बच्चा, मैं जिनके भी कमेंट्स नहीं देख पा रही हूँ उसके लिए I am really sorry, लेकिन मेरे से जितने कमेंट्स हो पाते मैं उतने कमेंट्स में पकड़ती हूँ, मैं उतने कमेंट्स में आप लोगों को जवाब में जितना हो सकता है मैं उतना चाहती हूँ मैं आप लोगों को रिप्लाई जो है मैं दे दिया करूँ, क्योंकि कमेंट जो है ना बहुत जल्दी जल्दी ऊपर जाते हैं। यस it's a USA. अच्छा, जुडिशियल रिव्यू के बारे में मिनर्वा मिल केस सुना है किसी ने?
मिनर्वा मिल केस 1980 वाला केस, ये वो केस है जिसके बाद ये तय कर दिया गया कि इंडिया में जो कुछ भी होगा वो जुडिशियल रिव्यू का सब्जेक्ट होगा, जो कुछ भी। आपको याद होगा इंदिरा गांधी जी ने, इंदिरा नेहरू गांधी जी ने एक बार जाके कहा था कि भैया देखिए, स्पीकर की जो इलेक्शन होगी और जो प्राइम मिनिस्टर का जो इलेक्शन होगा, अगर उसमें कोई भी घपलाबाजी होती है या कुछ भी गलत होता है, अगर ऐसा मिलता है या रिपोर्ट होता है कि भैया गलत हुआ इलेक्शन में, तो उसकी इन्वेस्टिगेशन जो है वो कोर्ट नहीं करेगा बल्कि खुद पार्लियामेंट करेगी उसकी इन्वेस्टिगेशन। तो वहां पे भैया हमारे जजेस ने कहा, हमारे कोर्ट ने कहा, प्लीज एक बार आप लोग जाके टेलीग्राम पे प्लीज एक बार मत कीजिए, आप लोग वहां पे मैसेजेस मत कीजिए, अभी क्लास अटेंड कीजिए। अच्छा हाँ युवराज पहचान गई। अच्छा तो यहाँ पे क्या हुआ था, उन्होंने कहा था, तो फिर भैया कोर्ट ने कहा था कि काम करो, मतलब कहते हैं ना जख्म भी तुम दोगे और दवा भी तुम दोगे, ऐसा होता है? जो चोट देता है वो दवा देगा, ऐसा कभी नहीं होता। चोट देने वाले सिर्फ चोट देते हैं, जख्म देने वाले दवा थोड़ी दोगे। मतलब एक तो घपला भी आप करो, है ना, प्राइम मिनिस्टर की आप अगर गद्दी में बैठ रहे हो, है ना, उसकी कुर्सी में अगर आप बैठ रहे हो और स्पीकर में, और वहां पे आप कह रहे हो कि खुद पार्लियामेंट ही उसको ऑब्जर्व करेगी, खुद पार्लियामेंट उसको इन्वेस्टिगेट करेगी। ये वो पार्लियामेंट है जो कि खुद किसके बेसिस बनी होती है, पीएम के कॉन्फिडेंस लेवल पर बनी होती है, पीएम की मेजोरिटी लेवल पर बनी होती है, तो वो कैसे उसको इन्वेस्टिगेट कर सकती है भैया? तो वहां पे कहा था कि madam Gandhi, madam Indira Gandhi, no, ऐसा नहीं हो सकता है, आपका हर एक चीज जो है वो जुडिशियल रिव्यू के अंतर्गत पड़ेगा। यह ये तय हुआ था मिनर्वा मिल केस 1980 में, आपका लैंडमार्क केस है, इसको जरूर याद रखिएगा। अरे पीयूष शुक्रिया। हाँ हाँ आप तुम्हारे हिसाब से बैठेंगे, है ना। <laughs> बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। हुक्म चलाने देख रहे हो लोगों को, हुक्म चलाना देख रहे हो लोगों का, मतलब हद है। मैं मेरा सिम का नेट खत्म होने वाला है बेटा। पीडीएफ जो है आपको अनअकैडमी डिफेंस स्क्वाड चैनल के टेलीग्राम चैनल पे आप लोग को प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है। Original constitution of India has included 14 languages in 8th schedule. Now, which of the following was a 15th language जिसको हमारे शेड्यूल में डाला गया था? 14वां लैंग्वेज जो हमारे यहाँ डाला गया है वो एट्थ शेड्यूल में डाला गया है। अब आपने बताना है कि जो 15वां लैंग्वेज जो हमने इंक्लूड किया है इस शेड्यूल के अंदर, 8वें शेड्यूल के अंदर, वो कौन सी भाषा है? कोंकणी, डोगरी, सिंध या फिर मणिपुरी? अरे हाँ, ये क्लास डिफेंस वालों के लिए बिल्कुल है।
अरे यार तुम लोग ना, सी सिंधी भाषा को इंक्लूड किया गया है। हमने पंद्रहवां भाषा के रूप में किसको इंक्लूड किया था? फिफ्टींथ लैंग्वेज के रूप में सिंधी को। देखो यहाँ पे एट शेड्यूल मेंशन करता है लैंग्वेजेस जो कि रिकॉग्नाइज, रिकॉग्नाइज किए गए हैं किसके द्वारा? हमारे संविधान के द्वारा। ओरिजिनली इट कंटेन 14 लैंग्वेजेस, लेकिन प्रेजेंटली यहाँ पे टोटल 22 लैंग्वेज है जो कि कंटेन करता है। सिंधी जो है ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1967 के द्वारा डाला गया था। कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली ऐड किया गया था 1992 में, किसके द्वारा? सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट हुआ था, इसके द्वारा हमने डाला था। बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली हमने डाला था 2003 में, किस एक्ट के अंतर्गत, किस अमेंडमेंट के अंतर्गत? नाइन्टी सेकेंड के अंतर्गत। ठीक है, आगे बढ़िए। वेरी गुड अनस, अरे अच्छा तो, तो बहुत अच्छी बात है। आगे बढ़िए। आपको पता है मैंने जिनके जिनके कमेंट्स ब्लॉक कर रखे हैं, मुझे उनके कमेंट्स बिल्कुल भी नहीं दिख रहे हैं, तो आप लोग भी कर दीजिएगा, आप लोग को भी नहीं दिखने हैं, टेंशन ही खत्म। Under which article the parliament can prescribe residence within the state और यूनियन टेरिटरी? बताइएगा। आर्टिकल 15, आर्टिकल 16, आर्टिकल 17 या फिर आर्टिकल 18। अरे गलत हो गया तो क्या हो गया, एक ही है ना। <laughs> बी आर्टिकल 16, बहुत अच्छे गुंजन, सी नहीं होगा, बी होगा। देखो पार्लियामेंट जो है प्रिस्क्राइब करती है रेसिडेंस विद द स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी में as a condition for certain employment, as employment the state और द यूनियन टेरिटरी में अगर आपकी नौकरी लगी हुई है तो भैया उसके अंदर आपको दिया जाता है आर्टिकल 16 के अंतर्गत। आगे बढ़िएगा। मम्मी को ये पसंद हो, ये क्या तरीका हुआ भाई? आ, आगे बढ़िए। Which of the following statements is correct regarding the fundamental right? आपने बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट जो है सही है फंडामेंटल राइट, यानी कि आपके मौलिक अधिकार के संबंध में ये सही है। क्या क्रिप्स मिशन जो आए थे जो कि 1942 में आया था, क्या वो फंडामेंटल राइट रखा था उसने? क्या अगस्त ऑफर जो आया था 1940 में अगस्त में, तो क्या उसने फंडामेंटल राइट को अपनी लिस्ट में रखा था अपने संविधान में? क्या नेहरू रिपोर्ट जो लाया गया था 1928 के टाइम पीरियड पे, क्या उस टाइम पे फंडामेंटल राइट को रखा गया था? क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का जो संविधान आया था, क्या उसमें फंडामेंटल राइट्स के बारे में जिक्र था? बताइएगा। पीहू आ जाओ यार, पीहू मिस कर रहे हैं तुम्हें। पीहू बैठ गई है, वो थक गई है कमेंट करते करते। पीहू देखो आ गई ना, मैंने बोला ना वो यही होगी क्लास में, पीहू कहीं नहीं जाएगी।
81 का सी, वेरी गुड हर्षल, अरुण, रुद्र नहीं बच्चा, अरुण अरुण अरुण, और किसका जवाब है? अरे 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 नेहरू रिपोर्ट 1928 ये जो लाया था ना, इसमें फंडामेंटल राइट के बारे में क्या था, जिक्र दिया हुआ था, याद रखिएगा। आगे बढ़िएगा। Nehru report which was present in the 1928 was in the favour of inclusion of the fundamental right. The committee was headed by Motilal Nehru with Jawaharlal Nehru as a secretary. Nehru report जो कि ड्राफ्ट किया था हमारे संविधान को। अब देखो, मतलब draft of the constitution. Now which of the following writs can be issued against the private individual? बताइएगा, किसी भी एक प्राइवेट इंडिविजुअल के खिलाफ अगर रिट इशू करना हुआ तो कौन सा रिट जाएगा? हेबियस कॉर्पस का, प्रोहिबिशन का, मैंडमस का या सर्चरी का? Which one? जवाब जवाब जवाब। नहीं बच्चा, आपकी क्लास रोज नहीं होगी, आपकी क्लास होगी संडे को ही होगी, लेकिन अगले संडे से आपकी क्लास दो बजे लगेगी, जो इस टाइम पे आपका लगता था क्लास। देखा पीयू क्या लिख रही है? <laughs> हेबियस कॉर्पस। आगे बढ़िए। Can be issued against the both public authority या फिर प्राइवेट इंडिविजुअल, दोनों के लिए यूज हो सकता है। इस रिट का प्रोहिबिशन कैन बी इशूड सिर्फ और सिर्फ जुडिशियल या फिर क्वासी जुडिशियल अथॉरिटी के लिए यूज होता है। Mandamus issues against any public body, a corporation या फिर इंफीरियर कोर्ट के लिए इस्तेमाल होता है। इसके ऊपर मैं सेशन आप लोग के लिए ऑलरेडी ले चुकी हूँ, तो एक बार जाके सेशन को चेक कर लीजिएगा। Now which committee recommended for penalty और punishment for the non performance of fundamental right? किसने कहा था कि भैया अगर लोग फंडामेंटल ड्यूटीज को अगर लोग फॉलो नहीं करते हैं तो एक काम कीजिएगा, पनिशमेंट दीजिएगा। और ये वही कमिटी है जो कि बहुत सारे फंडामेंटल ड्यूटी को ड्राफ्ट किया था जिसने, जिसको बाद में बहुत कम को मेंशन किया और बहुत सारे को हटा दिया गया था। बताइएगा, Verma committee, Sarkaria commission, Swaran Singh committee या राजमन्नार कमिटी, विच वन? अरे फंडामेंटल ड्यूटी को किसने किया था, किसने ड्राफ्ट किया था फंडामेंटल ड्यूटी को? स्वर्ण सिंह कमिटी याद है जो बैठी थी स्वर्ण सिंह कमिटी? तो जाहिर सी बात है ना, यही इसने डाला था ना कि भैया अगर दंड देना, अगर कोई भी फंडामेंटल ड्यूटी को नहीं कहता, कहा था ना कि देखो अगर लोगों के पास फंडामेंटल राइट है तो लोग सिर्फ और सिर्फ फंडामेंटल राइट को ही क्यों एंजॉय करें, ये कहा गया था। तो अगर फंडामेंटल राइट्स एंजॉय कर रहे हैं तो उनके लिए कुछ ऑब्लिगेशंस भी होगी, उसको भी उनको पूरा करना चाहिए, फंडामेंटल ड्यूटीज भी उनको होनी चाहिए जो उनको दायित्व समझ के पूरा करें। Uh, चलो, penalty of the punishment for the non performance of fundamental duties. आगे बढ़िएगा। Which of the following constitution amendment act ने रिड्यूस कर दिया था पहले अपना वोटिंग एज जो था?
आपको पता है हमारा देश सबसे पहले ऐसा था ना, मतलब बहुत कम देशों में शुमार था जो सबसे पहले इसने औरतों को भी वोटिंग राइट दिया था। बाकी देशों में तो बहुत लेट से मिला है, और फिर भी कहते हैं कि इंडिया जो है वो पीछे है। और ये वो इंडिया की बात करें जिसको कितने कितने लोगों ने आके लूट के गए हैं, जहाँ पे औरतों को देवी का दर्जा दिया जाता है, ये वो इंडिया है ना। ये अलग बात है कि जो बाकी लोग जो औरतों की इज्जत नहीं करते वो एक बार सोच ले इस चीज़ को कि सुबह जहाँ पे आप सर झुकाते हैं जज के सामने और फिर आप कहते हो वहीं पे। बताओ, forty second, forty fourth, forty six या फिर sixty first, which one? Nitin, Harshal, Om Prakash, Gopinath, Rudra, बहुत अच्छे, it's D sixty first. Done. Battle of Buxar जो कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा हुई थी और किसके बीच में लड़ी गई थी? बैटल ऑफ बक्सर, याद करो ये वही बैटल ऑफ बक्सर है जिसके बाद ट्रीटी आपका साइन किया गया था, ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद, जिसके थ्रू दीवानी राइट जो था वो दीवानी राइट किसके पास आ गया था? ब्रिटिशर्स के पास आ गया था, और यहां से राजस्व का राइट इनके पास आ जाता है। युवराज, मैं आप सभी का नाम लेती हूँ। आर्यन शर्मा, आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यही है कि आप अच्छे से पढ़ाई कीजिए और एग्जाम को निकालिए। एग्जाम निकालना इतनी बड़ी मुश्किल काम नहीं है। आप अगर सही तरीके से प्रिपरेशन करते हैं, एक रोड मैप बना के सही तरीके से अगर प्रिपेयर करते हैं तो आप एग्जाम निकाल सकते हैं। बाकायदा ये कि आपको घबराना नहीं होता है चीज़ों में। बात आ रही है समझ में? और पता नहीं जाने ये क्या हो गया, बताओ बताओ जवाब दो। तुम लोग ना कभी ना जब मैं क्लास लेती हूँ ना हिस्ट्री वगैरह की तो कभी एक बार पढ़ लिया करो, ठीक है? चलो आगे बढ़ो। Curzon Wyllie who was murdered by Madan Lal Dhingra in London was क्या थे वो? Secretary of State for India, adviser to the Secretary of State या फिर लॉ मेंबर या फिर गवर्नर ऑफ बंगाल, क्या थे वो? कर्जन वैली के बारे में बात कर रही हूँ मैं। बोर्ड्स के लिए टिप्स ये है कि थोड़ा सा रिलैक्स कीजिए आप, और अभी के टाइम पे करना ये कीजिए कि अभी आपके पास बहुत ज़्यादा वक्त बचे हुए हैं बोर्ड्स के लिए, तो अभी से अपनी प्रिपरेशन जो है वो चालू कर लीजिए। एक टाइम पीरियड फिक्स कीजिए कि आपने दो महीना सपोज लिया कि मेरे को दो महीने में ना मेरे को अपना पूरा जो सब्जेक्ट है वो मेरे को कवर कर लेना है। अपनी जितने भी आपकी डीप आपका जहाँ पे आपको लग रहा है ना कि जहाँ पे आपको प्रॉब्लम वाले एरिया है, जिस भी सब्जेक्ट में आपको लगता है, आप स्कूल में हैं, जाइए डाउट सेशन अटेंड कीजिए, टीचर के पास जाइए, बताइए कि इस जो हमें टॉपिक है समझ में नहीं आया, जाइए और जाके समझिए, उसको क्लियर कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, वहाँ पे प्रीवियस ईयर पेपर जो है उसको सॉल्व कीजिए वापस से, और वापस देखो एग्जाम्पल पर ध्यान दो, सबसे ज़्यादा एग्जाम्पल के पैटर्न पर ध्यान दो। अगर आप सीबीएसई से हैं तो सीबीएसई के पैटर्न हमेशा मोरलेस जो होते हैं वो सिमिलर रहते हैं।
आ युवराज राजपुरोहित, मम्मी क्लास रोज होती है क्या? नहीं बच्चा, क्लास रोज नहीं होती है, ये क्लास जो होती है आपकी संडे को होती है। Very good, it's B, adviser to the secretary of state of India. Done, आगे बढ़िए। अभिनव भारत सोसाइटी ने इंडियन हाउस इन लंदन 1 जुलाई 1909 को shoot dead Curzon Wyllie, adviser to the secretary of state of India, and Cawas Lodge as a meeting of the Indian National Association in London to avenge the atrocities committed by the British in India. Now, which among the following marks Mahatma Gandhi first fast unto death? किस सत्याग्रह का था? खेड़ा सत्याग्रह, चंपारण सत्याग्रह, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक जो हुआ था उसमें इन्होंने पहला आमरण अनशन किया था महात्मा गांधी जी ने, या जालियांवाला बाग ट्रेजेडी, कहाँ पे? हरीश हरियाणवी कह रहे हैं मैम हाँ तो करो, यूपीएससी कलर क्लियर कर देंगे। हाँ बेटा मैंने हाँ कर दी, तुम जाओ यूपीएससी क्लियर कर दो, खुश, चलो अभी यूपीएससी क्लियर करके आ जाओ, डन। अगर इस तरीके से आप लोग यूपीएससी कर निकालने लगोगे तो मैं तो कहूंगी हाँ जाओ जाओ आराम से कर लो। <laughs> आप रोज लिया करो क्लास। हाँ जी बच्चा, रोज जो आपकी क्लास होगी वो आपकी होगी अनअकैडमी डिफेंस स्क्वाड पे, ठीक है। 85 का आंसर, अरे अभी तुम 85 का ही आंसर दे रहे हो। अरे Ahmedabad mill strike, Ahmedabad mill strike, जब पहली बार गांधी जी ने क्या किया था, इस पे आमरण अनशन करा था। चलिए बच्चा, पता नहीं समर के कमेंट्स अभी आ रहे, वरदान के कमेंट्स ब्लॉक है बच्चा, पता नहीं क्या हो रहा है, I don't know, बहुत सारे कमेंट्स जो है I don't know कैसे ब्लॉक हो रखे हैं। वेरी गुड ओम प्रकाश, हर्षल, सुभाष, अरुण, बहुत अच्छा। आपने बताना है कि who is known as the father of Indian unrest, किसे जाना जाता था? दादा भाई नौरोजी, जी के गोखले, महात्मा गांधी या फिर बाल गंगाधर तिलक। और ये जो गूगल है ना, गूगल बड़ा गंदा ट्रांसलेट करता है। बताइए। लो आ गए कमेंट वरदान के अभी। हाँ जी आ गए आपके कमेंट। अनस क्या हो गया? <laughs> अनस कह रहे पीयू मेरी बात सुन लो। सही कहा तुमने पीयूष, यार मेरे को रोना आ गया यार पीयूष, सच्ची बता रही हूँ। <laughs> रोना आ गया, उसके बावजूद भी नहीं पढ़े ये लोग, बताओ इसे तब चमाट मारने का मन करे इन लोगों को उसके बाद। बाल गंगाधर तिलक, देखो मजाक एक हद तक मजाक करो अच्छा है, ठीक है, बहुत देर से आप लोग क्लास ले रहे हैं, बीच में थोड़ा सा ज़रूरी है आप लोग को भी ब्रेक लेना, लेकिन ज़्यादा नहीं करते ना, अच्छा नहीं लगता है। ओके आगे बढ़िए। बाल गंगाधर तिलक ने ज्वाइन किया कांग्रेस 1990 में। Valentine Capital called him the father of Indian unrest, who first of all demanded the complete Swaraj. इन्होंने डिमांड किया था सबसे पहले। आगे देखिए, who wrote the Indian War of Independence 1857, किसने लिखा था? R C Majumdar, V D Savarkar, S B Chaudhuri या एस एन सेन, किसने?
<laughs> अच्छा तुम हो क्या? अरे तुम लोग इतने प्यारे हो ना, वैसे ही तुम लोगों को प्यार आ जाता है। मैं मैं हूँ, अब रो नहीं। वी डी सावरकर, आगे बढ़िए। Poet, writer, playwright associated with the Indian House and founded the student societies including the Abhinav Bharat Society और Free Indian Society को। Now, which Portuguese viceroy followed the blue water policy? अब now this one, modern history का सबसे favorite question, blue water policy. अच्छा, ये जितने भी लोग आते थे जो इंडिया में आते थे, जैसे वास्को डी गामा आया, उसके बाद बहुत सारे पोर्टुगीज जो थे यहाँ आ जाते हैं, तो ये लोग जो यहाँ से गुड्स लेके जाते थे उसको हम लोग किस नाम से जानते थे? ओरिएंटल गुड्स के नाम से जानते थे, याद है ना आपको ये वाला? कह रहे हैं B B, very good very good, हाँ जी शुक्रिया। It's B, Francisco de Almeida, यही था वो आदमी और जिसने बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे आके फोर्टिफाइड भी करना शुरू कर दिया था। भैया तुम आए थे यहाँ पे राज करने, फोर्टिफाइड क्यों करना शुरू कर दिए? और फिर पोर्टुगीज, पोर्टु क्या क्या बोल रही मैं, पुर्तगालियों के लिए उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से क्या किया था, सेटलमेंट कर दिया था। बात आ रही है समझ में? अब इनके लिए सबसे बड़ा उस टाइम पे जो आपका ये था कॉम्पिटिटर था, कौन था? अरब्स थे। ये वही अरब्स थे जो कि इनका रेड सी रूट को ब्लॉक करके रखा था, जिस रूट की वजह से इनको पूरी तरीके से घूम फिर के वापस पूरे समुद्र का चक्कर लगा के आना पड़ा था। अरब जो थे ये लोग लैंड में तगड़े थे, ये जो आपके पोर्टुगीज थे ये लोग वाटर में तगड़े थे, सी में तगड़े थे ये लोग। चलिए आगे बढ़िए। अब चूंकि एक चीज हमने देखा था, ब्लू ब्लू वाटर पॉलिसी जो अडॉप्ट किया गया था फ्रांसिस्को के द्वारा, they were not very successful. Territorial position लेने में ज्यादा सक्सेसफुल ये लोग हुए नहीं थे इंडिया में। God bless you, God bless you, God bless you. अरे पिंकू शुक्रिया। <laughs> मौर्य साहब <laughs> great. Now who among the following established the Swadhyay movement and Swadhyay Parivar Yojana, बताइएगा फटाफट। आशिक नंदन, सत्यवरूपा दशा गोस्वामी, स्वामी शिवानंदन या फिर पंद्रंग शास्त्री अथवेले, बताइए। कह रहे मैम नाम बहुत टफ है ma'am, the luckiest person in the world will be your boyfriend. हो गया तुम्हारी बातें। <laughs> अभी चलो पढ़ाई करना शुरू कर दो। लव लव, हाँ दैट्स क्लियर। वैम्पायर, हाँ जी बोलिए बोलिए, क्या हो गया? अरे ऐसे रोके थोड़ी बोलोगे। <laughs> बोलो। अरे बाप रे, इसकी इसकी भाषा समझ रहे हो? कुमार दीपांकर की सुन रहे हो? <laughs> हाँ जी आगे बढ़िए। In which year National Liberal Federation was formed in India? 1915 में, 1918 में, 1919 में या फिर 1921 में, कब?
अरे वाह सुभाष, नितिन, वेम्पायर, क्या हो गया ये भगवान, ये क्या था? हर्षल, बहुत अच्छे, 1919, वेरी गुड। मॉन्टेग्यू रिपोर्ट जो आया था आपका 1918 में, उसको पब्लिक कर दिया गया था, जहां पे डिवाइड था in the Congress over it, the moderate welcomed it. आपको पता ही था दो विभागों में बढ़ चुका था तब के टाइम पे कांग्रेस जो था वो दो विभागों में बढ़ चुका था। एक भैया गरम दल थे, एक नरम दल थे, उन दोनों को मिलाने का काम किया गया था। अब उसके बाद क्या आ गया, सेपरेट इलेक्टोरेट वाला मामला जो था वो सामने आ चुका था उस टाइम तक। Now first NMA summit was held in which country, बताइए। मैम थोड़ा सा स्लो चलिए और हर क्वेश्चन पे टाइम ज्यादा दीजिए, ठीक है, बिल्कुल दे देते हैं ज्यादा टाइम। लास्ट क्लास में जब मैं ज्यादा टाइम दे रही थी ना हर क्वेश्चन में, तो आप लोगों में से किसी ने कमेंट में लिखा था कि मैम इतना टाइम मत दिया कीजिए, एक सवाल को इतना आप समझा देती है ना कि हमें पूरा लगता है यूपीएससी क्लियर कर देंगे, <laughs> तो मैम थोड़ा थोड़ा जल्दी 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 मैम समझा के मैम निकल दीजिए, <laughs> वैसा वाला था मैम आगे आगे बढ़ते जाइए। और उसके बाद क्या हो गया, मैम आपको इम्प्रेस कैसे कर सकते हैं, आ, जब आप एग्जाम निकाल लेंगे और अच्छी तरीके से पढ़ाई करेंगे सही तरीके से, तब फॉर श्योर। बेलग्रेड 1961। आगे बढ़ो। In which year Hindu Mahasabha establish करी गई थी? सारे के सारे जवाब देना। मौर्य साहब शुक्रिया। अरे अनस <laughs> जल्दी जल्दी जल्दी, लोग को मैं ही जवाब दे देती हूँ। इसका जवाब है 1915। तुम लोग तो अलग ही लगे हुए हो कमेंट सेक्शन में। हिंदू महासभा 1915 में Madan Mohan Malviya, it worked as Arya Samaj, फिर अदर हिंदू ऑर्गेनाइजेशन के साथ डायरेक्टली लिंक था राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से, अपना आरएसएस से। 1925 नागपुर में वाई के बी हेडगेवार द्वारा ऑल इंडिया हिंदू महासभा कॉन्फ्रेंस जो था ऑर्गेनाइज किया गया था, कहाँ पे? हरिद्वार में 1915 में। आगे बढ़िए। ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम जो साइन किया गया था एंग्लो मैसूर वॉर के टाइम पे, बताइएगा फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर था वो? बताओ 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 जल्दी जल्दी जवाब जवाब। अरे युवराज जल्द दो जवाब। अरे किस टाइम पे साइन किया गया था श्रीरंगपट्टनम वाला जो ट्रीटी था? थर्ड वाला याद है तुम लोगों को? अच्छा प्लस वाले बच्चे कम से कम तुम्हें तो याद रहना चाहिए। Tipu handed over the two son to the English. Tipu Sultan ने हैंड ओवर नहीं किया था, बल्कि इन लोगों ने क्या किया था, इनके दो बच्चों को लेके चले गए थे। रॉबर्ट क्लीव था ना उस टाइम पे, दोनों बच्चों को अपने पास रख लिया था ताकि भैया जो है टीपू सुल्तान आगे चल के कुछ भी हलचल ना मचाए, इसलिए दोनों बच्चों को रख लिया था उनके। और वॉर इंडेमनिटी की मांग करी थी। वॉर इंडेमनिटी क्या थी कि हम आए हैं तुम्हारे यहाँ लड़ाई लड़ने, तुमसे लड़ाई लड़ने, अब तुम भैया हार चुके हो, अब एक काम करो हमको वॉर इंडेमनिटी दो क्योंकि हम मानसिक रूप से प्रताड़ित हुए हैं, जिसको आज तुम लोग कंपनसेशन का नाम देते हो।
है ना, कि हम इतनी कष्ट लेके अपनी सेना लेके आए हैं और तुमसे लड़ाई लड़े हैं, कितना कितना कष्ट हुआ हमें, इसके लिए वॉर इंडेमनिटी जो है हमें पे करो। उसके बाद जैसा कि ब्रिटिशर्स ने प्रॉमिस किया था, किससे? निजाम से प्रॉमिस किया था, मराठा से प्रॉमिस किया था कि अगर तुम लोग हमारा साथ देते हो टीपू सुल्तान को हराने में वहां पे, तो हम क्या करेंगे, वो एरिया जो है तुम लोगों में बांट देंगे। ब्रिटिशर ने वहां पे भी डिप्लोमेसी चली और छोटा छोटा एरिया जो था इन लोगों को दे दिया और बाकी सारा एरिया ब्रिटिशर्स ने खुद रख लिया। छोटा सा एरिया निजाम को दे दिया और उसके बाद मराठा को दे दिया। इस बात पे ब्रिटिशर ने एक स्टेटमेंट दिया था, अंग्रेजों ने एक बात कही थी कि हमने अपने दुश्मनों को भी हरा दिया और जिनको दोस्त बनाए उनको भी हमने बिना कुछ दिए शांत करा दिए। इनकी बहुत बड़ी डिप्लोमेसी थी जो ये इंडिया में चल रहे थे उस टाइम पे। कहते हैं हाँ तुमको देंगे, तुम हमारा साथ तो दो लड़ाई लड़ने में, हम देंगे ना तुमको, भारत का जब हिस्सा होगा ना हम तुमको देंगे, चिंता मत करो। उसके बाद दिया क्या? कुछ नहीं, छोटा छोटा सा एरिया पकड़ा दिया और नाम के लिए पूरा एरिया खुद रख लिया। अब कोई कुछ बोल भी नहीं पा रहा था। अब टीपू सुल्तान जो थे उस टाइम पे फ्रेंच से मदद मांग रहे थे उस टाइम पे। ट्री, लिबर्टी ट्री जो था वो स्थापित किया था, गार्डन वगैरह किया था, फ्रेंच से मदद मांग रहे थे। इवन फ्रेंच के जो लोग थे, आर्मी जो थी, इनको ट्रेन करवा रहे थे अपनी आर्मी को टीपू सुल्तान फ्रेंच से आदमी मंगवा के। लॉर्ड डुप्ले याद है तुमको? डुप्लेक्स जो था फ्रेंच का जो आपका था, उधर रॉबर्ट क्लीफ था इसके साइड पे, फ्रेंच के साइड पे लॉर्ड डुप्लेक्स था जिसको वापस से बुला लिया गया था। लेकिन लास्ट में क्या हुआ था, टीपू सुल्तान की मदद जो थी वो किसी ने नहीं की थी। इवन टीपू सुल्तान ने नेपोलियन को भी पत्र लिखा था और नेपोलियन जो था वो इंडिया आने वाला था टीपू सुल्तान की मदद करने के लिए, लेकिन चूंकि वो इजिप्ट में फंस गया तो वहीं पे मामला खत्म हो जाता है। चलिए आगे बढ़िए। वैम्पायर क्या हो गया, क्या मदद करूं? हाँ बताना, कमेंट्स अभी आ रहे हैं। प्रदीप राम राम। आगे बढ़िए। फर्स्ट एनएमएन समिट हेल्ड हुआ था, ये तो अभी हो गया, ये सवाल तो अभी हुआ है थोड़ी देर पहले। हाँ, now which among the following was the most important reason of objection to Simon Commission by Indian nationalist? बताइएगा, क्योंकि वहां पे साइमन कमीशन को लोगों ने ना बहुत विद्रोह किया था, साइमन कमीशन का बहुत जोरदार विरोध हुआ था। साइमन कमीशन आई थी ना रिव्यू करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट को, और उसके बाद अपनी रिमोट रिपोर्ट जो थी उसको जमा देने वाली थी। तो साइमन कमीशन का विद्रोह क्यों किया गया था? क्योंकि कोई भी भारतीय मेंबर नहीं था साइमन कमीशन के अंतर्गत, इसलिए, या फिर कुछ ऐसे लोग सौंप दिए गए थे उस कमेटी के अंदर जिनको एक्सपीरियंस नहीं था, वो लोग आ गए थे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अफेयर को देखने के लिए। दोनों सही है या दोनों का दोनों जो है वो गलत है, बताइए। 97 का डी। हाँ बच्चा, बकवास तो आप बिल्कुल कर रहे हैं, आप अगर बकवास करना बंद कर देंगे तो बिल्कुल सही हो जाएगी क्लास। युवराज कह रहे हैं ए, वरदान, हर्षल, रामनिवास, अंजलि, नितिन बेटा है there is no Indian member in the Simon Commission. इस वजह से मेन रीजन क्या था कि साइमन कमीशन में कोई भी भारतीय जो था, कोई भी हिंदुस्तानी जो था वो मेंबर नहीं था, इसलिए इसका जोर तोड़ से इसका विरोध किया गया था। आगे बढ़ो। Now, which among the following was a member of Simon Commission who subsequently became the British Prime Minister and later was oversee the granting of the independence to India and Pakistan in 1947 में? निम्नलिखित में से कौन साइमन कमीशन का सदस्य था जो कि बाद में ब्रिटिश प्रधानमंत्री बनता है, ब्रिटेन में जाके वहां पे प्रधानमंत्री बन जाता है और 1947 में भारत और पाकिस्तान का को जब बंटवारा हो रहा था, जब इंडिपेंडेंस मिल रहा था, तो वहां पे भी देख रेख करने के लिए आया था। बताइएगा। हाँ वही वाला Piyush, Simon Commission go back वाला। एकदम कंफ्यूज मत होना लॉर्ड माउंटबैटन के साथ ही, माउंटबैटन से कंफ्यूज मत हो जाना, पहले बता रही हूँ। क्लेमेंट एटली, क्लेमेंट एटली जो था ये था वो आदमी। आगे बढ़ो। Pinangli Venkaiah is related to which of the following? Indian Army से रिलेटेड है, इंटरनेशनल फ्लैग से, इंटरनेशनल एंथम से, या फिर हमारे संविधान से। अभी जस्ट थोड़ी देर पहले हमने ये सवाल जो था हमने किया था, राइट? uh, क्या हो गया युवराज बच्चा, मुझे उसके कमेंट नहीं दिख रहे हैं यादव के, वो जो लोग यादव था, तो अब चिंता मत कीजिए, पता नहीं क्या बात कर रहा होगा भगवान वाले के। तुम लोग ये ब्लॉक कर दो अपने साइड से, नहीं दिखेगा। National flag, national flag, national flag अभी तो पढ़ाया थोड़ी देर पहले। हप, मार खाओगे अब तुम लोग, सच्ची मार खाओगे। चलो आज का आखिरी सवाल ये रहा आप लोगों के सामने। <laughs> पीहू तुम ना मार खाओगे एक दिन। बताओ, इन, तुम लोग से पीहू परेशान हो जाती है, पता है तुम लोगों को। In which year unity of Germany become a reality? Samar, Harshal, Maurya साहब, गोपीनाथ, ओम प्रकाश द्विवेदी, अंजलि, अजय कुमार, दीपांकर, शुभांकर। अब बताओ किस साल में जर्मनी की एकता एक वास्तविकता बन गई थी? In which year unity of Germany becomes a reality? 1870, 1871, 1875 या 1880, कौन सा? हाँ हाँ बारात लेके आओ, एड्रेस सेंड कर देती हूँ, रुक जाओ। अरे 1871, यही तो था वो दिन। King of Prussia was crowned to the Germany Emperor of Versailles. Thank you everyone. आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, आप सभी ने बहुत प्यार दिया और बहुत सही से आप सभी जो है सेशन के साथ बने हुए थे और सभी ने I hope आज बहुत कुछ आप लोग को सीखने को मिला होगा और बहुत ज्यादा आप में कॉन्फिडेंस भी जो है वो गेन हुआ होगा। उसके साथ ही आपको ये पता चला होगा कि कौन से फील्ड में कहाँ पे आप थोड़ी से जो है आपका कमजोर पॉइंट जो है वहां पे शामिल हो रहा है और कौन से पॉइंट पे आपको ज्यादा पढ़ाई और ध्यान देने की जरूरत है। चूंकि आप सभी के एग्जाम जो है बहुत ही पास है, तो अच्छे से पढ़ाई कीजिए, ध्यान से पढ़ाई वढ़ाई कीजिए, और एग्जाम निकालिए फटाफट से। तो मिलते हैं आप लोगों से अब नेक्स्ट संडे को, तब तक के लिए bye bye, take care everyone, thank you. And channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, टेलीग्राम को लिंक को ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आप लोग जितने भी updates हैं आप लोग को मिल जाएंगे। और नीचे कमेंट करके बताइएगा आप लोगों की क्लास कैसी लगी। और हाँ, ट्रोल नहीं करोगे कोई, बता रही हूँ पहले, तुम लोग उसमें उसमें बुरे तुम लोग लगते हो ट्रोल करने पे, याद रखो। चलो bye bye, take care everyone, मिलते हैं आप लोग सभी से फिर बहुत ही जल्दी। थोड़ा और पढ़ाओ, मैं अभी आया हूँ <laughs> मारूंगी अब पकड़ के। चलो बाय बाय।